बच्चों आज हम फिजिक्स का सबसे इंपॉर्टेंट, देखिए फिजिक्स में आ, वैसे तो मैकेनिक्स टफ होती है और एलेवेंथ में और ट्वेल्थ में एक ब्रांच आती है मैग्नेटिज्म, दो, दो ब्रांचेस बहुत टफ होती है, ब्रेन यूज होता है। मैकेनिक्स में भी आ, कुछ चैप्टर बहुत टफ में काउंट होते हैं, उनमें से रोटेशनल मोशन, Friction जो हम करने वाले आज हैं, एंड सिंपल हार्मोनिक मोशन। नाम में मत जाइएगा कि नाम में लिखा हुआ है सिंपल तो बहुत सिंपल होगा, ऐसा नहीं है, ये बहुत ही डिफिकल्ट होता है। मतलब अगर हम Friction, रोटेशनल मोशन और एस एच एम पे एग्जामिनर अगर वो अपने पे आ जाएगा तो ऐसी प्रॉब्लम फ्रेम कर देगा, आप कितनी भी प्रैक्टिस क्यों ना कर रखी हो, आप उस एग्जाम टाइम पे, उस टेंशन मोमेंट पे उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाओगे, आपको छोड़ना पड़ेगा, आगे बढ़ना पड़ेगा। तो ये तीन चैप्टर ऐसे मिलेंगे आपको मैकेनिक्स में जो एग्जामिनर पे डिपेंडेंट है कि एग्जामिनर का क्या नीड थी, वो क्या चाह रहा था कि आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाए उस टाइम पे या ना कर पाए। क्लियर है? और बहुत ही कंसेप्चुअल ये चैप्टर होगा। इस चैप्टर की मैं कंप्लीट थ्योरी पहले फिनिश करूंगा, then मैं इस पर एग्जाम्पल दूंगा। ठीक है, कुछ चैप्टर ऐसे होते हैं जहां पर एक सिंगल हेडिंग मैंने क्लियर की, then example लिया, नेक्स्ट हेडिंग पर आया, एग्जाम्पल लिया। कुछ चैप्टर ऐसे होंगे जहां पर कंप्लीट थ्योरी पहले फिनिश करनी पड़ती है, उसके बाद एग्जाम्पल लिए आते हैं। तो ये चैप्टर उस टाइप में आता है जहां पर हम कंप्लीट थ्योरी फिनिश करने के बाद में ही हम एग्जाम्पल लेंगे। ठीक है, सबसे पहले आपको देखिए ये जो इतना पोर्शन है ये कॉपी करना है। इतने पोर्शन में कोई ऐसा कोई बहुत ज़्यादा मुझे एक्सप्लेन करने की नीड नहीं है। हाँ, फिर इसके बाद जो ये राइट वाला पोर्शन आएगा, ये कॉलम, ये आपके लिए मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। ठीक है, सबसे पहले हम समझते हैं Friction क्या होता है। Friction, ठीक है ना, तो Friction के डेफिनेशन है ये, ये आप कॉपी करेंगे कि it is an opposing force, ये एक अपोज करने वाला फोर्स है। देखिए ये एक मोस्ट कॉमन डेफिनेशन है जो आपको ऑलमोस्ट हर बुक में मिल जाएगी। ऐसा नहीं है कि Friction हमेशा मोशन का अपोज करता है, कभी कभी Friction जो होता है वो हमारे मोशन का सपोर्ट भी करता है। इवन जब हम वॉक कर रहे हैं, हाँ हम रन करते हैं, तो हम वॉक क्यों कर पा रहे हैं, हम रन क्यों कर पा रहे हैं, हम मूव एक प्लेस से दूसरे प्लेस में मूव क्यों कर पा रहे हैं, it is just because of friction. इसको हम आगे देखेंगे, अभी आगे देखेंगे, अभी इतना हम अभी हमको सिंपल समझना है कि Friction की एक मोस्ट कॉमन डेफिनेशन क्या है। वो ये लिखी हुई है कि it is an opposing force which comes into play when one body actually move. Move करने का मतलब यहां पर दो बातें हैं, या तो वो उस पर स्लाइड कर रहा होगा, स्लिप कर रहा होगा, और व्हील देखिए व्हील क्या करता है, सरफेस पे रोल करता है, ठीक है ना। यस, तो एक जब एक बॉडी दूसरी वाली बॉडी पर मूव करती है, मूव करने का मतलब क्या हुआ, या तो या तो स्लाइड कर रही होगी और या वो रोल कर रही होगी, दोनों को काउंट करेंगे हम लोग, ठीक है। तो it is an opposing force which comes into play when one body actually move स्लाइड और रोल और even tries to move over the surface of another body. कभी कभी ऐसा होगा कि मान लीजिए इमेजिन करिए यहां पर एक बहुत बहुत हैवी सी एक अलमीरा रखी हुई है, तो बहुत हैवी सी अगर ये एक अलमीरा रखी हुई है और मैं इसको फोर्स लगा रहा हूं, बहुत हैवी है, तो, तो ये मूव शायद ना भी करे, तो मैं इसको मैं इसको मूव कराने की ट्राई तो कर रहा हूं बट ये मूव नहीं कर पा रही है, तब भी जो अपोज करने वाला फोर्स आएगा उसको हम क्या बोलेंगे, Friction फोर्स। एग्री करते हैं, ठीक है। Friction force, friction forces are electromagnetic in nature. क्या होता होगा वो तो जब हम लोग पढ़ेंगे जानेंगे, अभी आपको लर्न होना चाहिए कि frictional forces are electromagnetic in nature, ठीक है ना। ये Friction फोर्स की टाइप की बात करते हैं। Friction फोर्स को दो टाइप में डिवाइड किया गया है। ब्रॉडली अगर देखा जाए तो friction forces are classified in two types, static friction and kinetic friction. नाम से क्लियर है, स्टैटिक Friction, जब मैं बॉडी पर फोर्स लगा तो रहा हूं, बॉडी को मैं मूव कराने की ट्राई तो कर रहा हूं, बट बॉडी मूव नहीं कर पा रही है, बॉडी स्टिल अभी भी स्टैटिक कंडीशन पे है, तो उस टाइम पर जो अपोज करने वाला फोर्स आएगा, वो फोर्स जो बॉडी को मूव कराने का अपोज कर रहा है, उसके थ्रू बॉडी मूव नहीं कर पा रही है, मैं ट्राई भी कर रहा हूं बॉडी मूव नहीं कर पा रही है, तो उसको बोलेंगे स्टैटिक Friction. नाम से क्लियर है, जब बॉडी स्टैटिक होगी तो जो Friction फोर्स ऑपरेट होगा उसे बोलेंगे स्टैटिक Friction. ऐसा भी हो सकता है कि बॉडी एक सरफेस पे स्लिप कर रही हो या रोल कर रही हो, क्लियर हुआ ये। तो अगर बॉडी एक सरफेस पे स्लिप करेगी, मैं, मैं बोल रहा हूं स्लिप करेगी, स्लिप करेगी तो उस टाइम पे बॉडी काइनेटिक कंडीशन पे होगी, तो जो Friction फोर्स आएगा उसे क्या बोलेंगे, काइनेटिक Friction. तो Friction फोर्स को दो टाइप में डिवाइड किया गया है, static friction and kinetic friction. फिर अगर हमने बहुत डीप में बात करूंगा तो static friction and kinetic friction में स्टैटिक Friction को हमने फर्दर दो पार्ट में डिवाइड किया। देखिए अगर मैं इस एक ब्लॉक फ्रेम करता हूं, ये तो this is a block, ये एक ब्लॉक बना हुआ है, ठीक है, और ये एक सरफेस है, और देखिए ये भी सरफेस बनाई मैंने, और साथ में मैंने इस पे एक व्हील, ये एक व्हील ले लिया। अब देखो बेटे क्या है, ध्यान दीजिएगा इसमें, जैसे कि ये जो ब्लॉक है ये कभी रोल नहीं कर सकता है, या तो ये मूव नहीं करेगा, और अगर मूव करेगा तो इस वाले पे केवल स्लिप करेगा, ऐसे जाएगा, ये कभी रोल नहीं कर सकता है। इसकी बात करूंगा, क्लियर हुआ? तो ये रोल भी कर सकता, ये रोल कर सकता है, एग्री करते हैं, और साथ में ये स्लिप भी कर सकता है। इसके पास दोनों चीजें हैं, ये स्लिप करके भी आगे आ सकता है और गोल गोल घूम करके भी आगे आ सकता है। अगर गोल गोल घूमते घूमते आगे जाएगा मैं बोलूंगा रोल कर रहा है, अगर स्लिप करते करते आगे जाएगा मैं क्या बोलूंगा, ये सिंपल स्लिपिंग कर रहा है, ठीक है। तो ये दोनों काम कर सकता है, बट ये केवल स्लिप कर सकता है, रोल नहीं कर सकता है। क्लियर हुआ ये? तो वो बॉडी जो केवल स्लिप करने की ट्राई करती हैं, जैसे कि ब्लॉक्स। तो अगर ये ब्लॉक हो गया, ब्लॉक अगर स्टैटिक कंडीशन पे है तो उसी स्टैटिक Friction को हम बोल देते हैं अगेन स्टैटिक Friction. और अगर कोई ऐसी बॉडी है जो रोल कर सकती है, क्लियर हुआ ये, और वो, वो एक्चुअल में स्लाइड ना करके रोल ही कर रही होगी, तो वहां पर जो स्टैटिक Friction ऑपरेट होता है उसको हम बोल देते हैं रोलिंग Friction. तो स्टैटिक Friction के दो सब टाइप्स हो गए, rolling friction and static friction. Clear हुआ? तो ऑब्वियस सी बात है rolling friction is a kind of क्या हो गया, स्टैटिक Friction. बहुत ही आपको ऑकवर्ड लग रहा है कि बॉडी रोल कर रही है तो आपको लग रहा है कि बॉडी काइनेटिक कंडीशन पे है, बॉडी मूवेबल है, तो उस केस में जो Friction फोर्स आना चाहिए वो काइनेटिक आना चाहिए instead of static friction, but नहीं, technically rolling friction is a kind of static friction. Most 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 important point. तो हम इस पे स्टार मैंने लगा रखा है कि rolling friction is a kind of static friction. कैसे हो जाता है सर, ऐसा कैसे होता है? अभी जैसे जैसे हम चैप्टर में आगे बढ़ेंगे आपको हर एक पॉइंट का रीजन मिलेगा। क्लियर है ये? तो बच्चों आपने ध्यान दिया, पहले आपने यहां तक तो इसको नोट कर लिया पूरा पूरा, ठीक है। Friction forces are electromagnetic in nature और rolling friction is a kind of क्या हो गया, स्टैटिक Friction. मेरा पॉइंट क्लियर है ये? यहां तक आपने नोट कर लिया, ठीक। अब बच्चे मैं क्या करूंगा, मैं एक एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं, मैं इसको रब कर देता हूं और हम एक एक्सपेरिमेंट करेंगे और आप देखेंगे कि जो कंप्लीट चैप्टर है, ये जो पूरा पूरा हमारा चैप्टर है वो सिंपली उस एक्सपेरिमेंट पर बेस्ड होगा। आप देखिएगा ये जो कंप्लीट चैप्टर जो हमारा है ये केवल उस एक्सपेरिमेंट पर ही बेस्ड है जिस एक्सपेरिमेंट को मैं यहां करने वाला हूं, ठीक है। बहुत ही केयरफुली वॉच करिएगा, ठीक है। <clears throat> देखो मैंने क्या करा अभी यहां, अच्छा एक बात और ध्यान दें, रोलिंग Friction की हम स्टडी करते हैं रोटेशनल मोशन में, तो मींस इस Friction चैप्टर में अभी हम केवल उन ब्लॉक्स की स्टडी करेंगे, उन बॉडीज की स्टडी करेंगे जो ब्लॉक की शेप में होंगी, जो रोल नहीं कर सकती हैं, केवल स्लाइड कर सकती हैं। स्लाइड कर रही हैं काइनेटिक Friction, स्लाइड नहीं कर रही हैं स्टैटिक Friction. अभी हम रोलिंग Friction को डिस्कस बाद में करेंगे। रोलिंग Friction ये रोटेशनल मैकेनिक्स में आएगा। और देखिए मैंने ऐसे बोला था कि रोटेशनल मोशन बहुत टफ होता है और वहीं से एक फील आपको आने लगी, because बच्चे को लगता है कि रोलिंग Friction बॉडी मूव कर रही है तो काइनेटिक Friction आना चाहिए, जबकि टेक्निकली मैंने क्या लिखवाया कि rolling friction is a kind of static friction. यहीं से आपको आइडिया आ रहा है कि रोटेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट, इंटरेस्टिंग एंड डिफिकल्ट है, ठीक है। चलिए अभी मैं रोटेशन को डिस्कस नहीं करूंगा। मैंने क्या करा, मैंने एक देखिए एग्जाम्पल लिया, ये एक हैवी सी बॉडी है, ध्यान देना बच्चे, क्या है ये, ये एक हैवी सी बॉडी है। और रियल लाइफ में देखिए कभी भी कोई भी सरफेस स्मूथ नहीं हो सकती है। अभी तक होता क्या था कि हम लोग न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन में जब हम पढ़ते थे तो हम देखते थे भी, हम लोग लिख देते थे surface is frictionless, surface is smooth, ठीक है ना। वो आइडियल बेटा केस हो गया, because real life में कभी भी कोई भी सरफेस परफेक्ट स्मूथ नहीं हो सकती है, ऑब्वियस सी बात है, एंड आप एग्री करते हैं मेरी बात से, ठीक है। तो हमने क्या करा, हमने एक रियल सरफेस ली। रियल सरफेस मतलब क्या हो गया कि सरफेस में कितनी भी हाई अमाउंट ऑफ पॉलिश क्यों ना की जाए, Friction कम हो सकता है बट Friction कभी जीरो नहीं हो सकता है, ठीक है। तो मैंने एक बॉडी को लिया, मैंने ड्रॉ किया और अभी मैं वो वही वाली बॉडी ले रहा हूं जो स्लिप करेंगी, जो कभी रोल नहीं कर सकती हैं, ठीक है ना। और ये एक रफ सरफेस है, रफ सरफेस, ठीक, क्लियर है ये। अब मैंने क्या करा, हमारा एम ये था कि भाई मेरे को एक बंदे ने बोला कि यार ऐसा करिए प्लीज जरा आप इस बॉडी को स्लिप करा दीजिए, प्लीज इसको आप यहां से वहां पर मूव करा दीजिए, इसको यहां से उठा करके वहां लेके जाइए, ठीक है। तो मैंने कहा मैं कर सकता हूं, ठीक है, मैंने करने की ट्राई करी और देखिए बच्चों ध्यान देना, मैंने इस पे 10 न्यूटन का फोर्स अप्लाई किया। कितना अप्लाई किया? 10 न्यूटन का मैंने इस पे फोर्स अप्लाई किया और देखा मैंने अपनी ताकत लगाई, बट लेकिन अभी भी ब्लॉक मूव नहीं किया। ऐसा होता भी है कि अगर एक हैवी से बॉडी को आप लें और उस पर आप थोड़ा सा कम सा हल्का सा फोर्स लगाएं तो वो बॉडी मूव नहीं करती है, बॉडी रुकी रहती है। एग्री करते हैं, बॉडी रुकी हुई है। पहले बताइए इसकी एक्सपेक्टेड डायरेक्शन ऑफ मोशन कौन सी है। मैंने क्या बोला, एक्सपेक्टेड डायरेक्शन ऑफ मोशन, क्या ये वर्टिकल डायरेक्शन में मूव करने की ट्राई करेगा या हॉरिजॉन्टल में? यस, ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में टुवर्ड्स राइट जाने की ट्राई करेगा, because मैंने इसमें मोशन की टेंडेंसी को टुवर्ड्स राइट ही अप्लाई करा रखा हुआ है, बट ये मूव नहीं किया। और ये आपने एक्सपीरियंस भी किया होगा, अगर एक हैवी सी बॉडी पे अगर आप हल्का सा फोर्स लगाइए तो बॉडी मूव नहीं करती है। बॉडी मूव नहीं करती है तो बॉडी स्टिल अभी भी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इक्विलिब्रियम में है कि नहीं है? है, इक्विलिब्रियम पे है। लेकिन बच्चों अगर आप इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाइए, क्या बोले आइए, फ्री बॉडी डायग्राम जरा बना के देखते हैं। देखिए पहला तो इस पे एक फोर्स बेटे आएगा mg आएगा, दूसरा देखो फोर्स इस पे आएगा नॉर्मल रिएक्शन, कई बार हम लोग कर चुके हैं नॉर्मल रिएक्शन की डायरेक्शन कुछ इस तरह की आएगी। फिर थर्ड फोर्स टेंशन नहीं आएगा इस पे, स्प्रिंग फोर्स नहीं आएगा, सूडो फोर्स नहीं आएगा, because observer mention नहीं किया गया है। तो जो भी थियरी डेवलप करते हैं उसमें सारा सारा ऑब्जर्वर ऑब्जर्विंग ग्राउंड होता है। एग्री करते हैं, ठीक है। अब देखो बेटे 10 न्यूटन पे मैंने अप्लाई किया और ये स्टैटिक रह गया, ठीक है। अब देखिए इस पे mg भी आ गया, एन भी आ गया, टेंशन नहीं आएगा, स्प्रिंग फोर्स नहीं आएगा, सूडो फोर्स नहीं आएगा। तो अगर आप Friction को भी छोड़ दें तो आप देखिए इन तीनों दो फोर्स ये और तीसरे फोर्स ये, इस फोर्स का कोई भी काउंटर फोर्स अवेलेबल नहीं है। अगर कोई काउंटर फोर्स अवेलेबल नहीं है तो इस डायरेक्शन में राइट की तरफ इस फोर्स की हेल्प से बॉडी को मूव करना चाहिए था। But physics is based on experiment, science is based on experiment. देखा मैंने कि नहीं यार, 10 अप्लाई करने पर भी ये मूव नहीं किया, और न्यूटन्स लॉ के अकॉर्डिंगली अगर इस डायरेक्शन पे देखिए, इस डायरेक्शन पे केवल अकेले ये फोर्स आएगा, इसके अपोज करने में कोई फोर्स अगर नहीं आएगा तो डेफिनेटली इसको मूव करना चाहिए था, बट ये मूव नहीं किया। तो मैंने कंक्लूड किया कि 100% एक ऐसा कॉन्टैक्ट फोर्स, मैंने क्या बोल दिया, एक ऐसा कॉन्टैक्ट फोर्स और भी आ रहा होगा। तो कॉन्टैक्ट फोर्स दो तरह के हो गए, एक तो हो गया नॉर्मल रिएक्शन जो कॉन्टेक्ट सरफेस के नॉर्मल आता है, और एक कॉन्टेक्ट फोर्स और भी डेवलप हो रहा होगा जो नॉर्मल, जो, जो कॉन्टेक्ट सरफेस के नॉर्मल ना करके कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आता है। एग्री करते हैं। और डेफिनेटली बताइए वो जो उस, उस कॉन्टेक्ट फोर्स को जो नॉर्मल, जो सर, जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आता है, क्लियर हुआ ये contact force, clear, contact force, clear हुआ, which is directed along the contact surface, clear हुआ ये is known as force of friction. ये फोर्स ऑफ Friction की दूसरी डेफिनेशन हो गई। एग्री करते हैं। अब बताइए Friction फोर्स जो आएगा उसकी डायरेक्शन क्या होनी चाहिए? ये फोर्स इसको राइट मूव कराने की ट्राई कर रहा होगा तो डेफिनेट सी बात है यहां से उतने ही अमाउंट का, बताइए 10 अमाउंट का ही एक एक फोर्स और ऑपरेट हुआ होगा, क्लियर हुआ, जिसने इस बॉडी को मूव करने से रोका होगा। एग्री करते हैं। अभी नेट फोर्स जीरो हो गया तो बॉडी मूव नहीं करी, बट लेकिन मेरे को तो असाइनमेंट दिया गया था कि नहीं यार मेरे को तो उसको मूव कराने कराना है, तो मैंने क्या करा, मैंने फोर्स को और इंक्रीज किया। या मैंने काम किया कि मैंने अपने फ्रेंड को बुलाया कि यार तुम भी आओ दोस्त, ठीक है ना, हेल्प करो और इसको यार प्लीज मूव कराओ, ठीक है। तो उसने भी यहां पर क्या किया, यहां पर सपोज करिए उसने मैक्सिमम ताकत लगाई अपनी और से फॉर इंस्टेंस 20 न्यूटन का उसने फोर्स अप्लाई और करा। अब बताइए टोटल फोर्स, ध्यान दो, total force along the direction of motion, मैंने क्या बोला, total force along the along the expected direction of motion कितना हो गया, 10 और 20 दोनों सपोर्ट कर रहे हैं, 30 आया। बट मैंने देखा कि हम दोनों इतना हैवी बॉडी थी कि हम दोनों मिल करके भी इसको मूव नहीं करा पा रहे हैं, मतलब अभी भी बॉडी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कैसी है, यस इक्विलिब्रियम पे है। अब बताइए हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन पे मैंने कितना अप्लाई किया, 20 एंड 10, 30 अप्लाई किया, तो बताइए यहां से, यहां से कॉन्टेक्ट फोर्स, Friction फोर्स की वैल्यू 30 आएगी, तभी नेट फोर्स जीरो हो पाएगा। जब मैंने 10 अप्लाई किया, नहीं मूव किया, तो काउंटर में 10 देगा ताकि net force along the expected direction of motion zero हो जाए, बॉडी मूव नहीं करेगी। जब मैंने 30 अप्लाई किया तो रिवर्स में 30 मिला और बॉडी मूव नहीं करी। एग्री करते हैं, बात समझ में आ रही है, ठीक है ना, ठीक। मैंने अपने एक फ्रेंड से और बोला कि यार तुम भी आओ, क्लियर हुआ ये, और प्लीज इस पे फोर्स अप्लाई करो। उसने भी अपनी पूरी पूरी मैक्सिमम ताकत लगाई, क्लियर हुआ ये, और उसने मैक्सिमम एफर्ट लगाया 10 न्यूटन का। एग्री करते हैं। अब देखिए टोटल फोर्स कितना हो गया along the expected direction of motion, 10 plus 20 plus 10 is 40 newton. और हमने ऑब्जर्व किया कि अभी भी ये बॉडी मूव नहीं कर रही है, मतलब इसका मतलब, इसका मतलब इस कॉन्टेक्ट सरफेस ने एग्जैक्टली 40 न्यूटन का अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई किया होगा। अब फोर्स कितना हो गया होगा, यहां से 40 न्यूटन का इसने रिवर्स डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई किया होगा, ताकि 40 राइट में गया, 40 लेफ्ट में आया, net force along the horizontal direction still zero हो गया, अभी भी जीरो है, बॉडी मूव नहीं करी। अब देखा मैंने कि एक छोटा सा बच्चा जा रहा था, हम तीनों लोगों ने इसको फोर्स लगा रखा हुआ है 40 न्यूटन का, बट ये मूव नहीं कर रहा है। एक छोटा सा बच्चा जा रहा था, उसने हम लोग को देख के बोला कि ये आप लोग क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने बताया कि देखो बेटे ऐसा है कि यार ये हम लोग एम है कि इस बॉडी, ये बॉडी मूव नहीं कर पा रही है, हम लोगों को मूव कराना है। उसने बोला हम लोगों से कि क्या मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं? तो हम लोगों को भी हंसी आई यार कि एक बच्चा क्या कर पाएगा, बट चलो फिर भी कोई बात नहीं, मैंने कहा तुम आ जाओ, ठीक है। उस बच्चे ने, जैसे हम लोगों ने 40 का फोर्स अप्लाई किया, उस बच्चे ने जैसे ही इसको टच किया, ध्यान दो, जैसे ही इसको क्या करा, टच किया, क्लियर हुआ ये, और बॉडी तुरंत स्लिप कर गई। ध्यान दीजिएगा जो एक्सपेरिमेंट किया, ध्यान दीजिएगा, उस बच्चे ने जैसे ही हल्का सा माइन्यूट सा infinitely small force along the expected direction of motion towards right apply किया, बॉडी इंस्टेंटेनियसली क्या कर गई, बॉडी स्लिप करना स्टार्ट कर गई। क्लियर हुआ ये, बच्चा चला गया, हट गया वो, और हम तीनों मिल करके इसको स्लिप कराने लगे। बच्चों एक बात अब और क्यों ऐसा हुआ हम बताएंगे बाद में। एक बात आपने और एक्सपीरियंस की होगी, अभी करके देखिएगा आज आप लोग <clears throat> कि अगर आपको आपसे बोला जाए कि टेबल है या कोई अलमीरा है, क्लियर हुआ, एक हैवी सी बॉडी है, उसको आप स्लिप कराइए, तो आपको उसको जस्ट स्लिप कराने में, स्लिप, स्लिपिंग जस्ट स्टार्ट करने में आपको ताकत, एफर्ट ज्यादा लगाना पड़ेगा। लेकिन जैसे ही वो एक बार मोशन में सेट हो गई, स्लिपिंग होने लगी, तो वो रिलेटिवली कम एफर्ट से धीमे धीमे आराम से मूव कर जाती है। कभी देखिएगा बॉडी क्या सीखा एक्सपेरिमेंट, अभी हमने कोई मैथमेटिकल बात नहीं कर रही, अभी हमने केवल अपने एक्सपेरिमेंट से, अपने एक्सपीरियंस से जो हमने रियल लाइफ में किए हुए हैं उनसे केवल नोट्स प्रिपेयर करेंगे, उसके बाद हम इसके मैथमेटिकल ट्रीटमेंट को देखेंगे, ठीक है। हमने देखा कि बॉडी को मोशन में सेट करने के लिए मुझे एफर्ट ज़्यादा लगाना पड़ता है। जैसा कि हुआ कि हम तीनों मिल करके भी बॉडी को मोशन में सेट नहीं कर पा रहे थे, बच्चा आया, उसने इनफाइनाइटली स्मॉल, जरा सा भी हल्का सा फोर्स हमारे सपोर्ट में लगाया और बॉडी स्लिप कर गई। और जैसे बॉडी स्लिप करना स्टार्ट कर गई तो हम लोग अब हम, हम लोगों को उसकी ही नीड नहीं पड़ी और हम तीनों लोग आराम से इजीली इसको स्लिप कराते चले गए। मतलब क्या नोटिस नोट के नोट बनाया हम लोगों ने कि बॉडी को जस्ट मूव कराने में हमको एफर्ट फोर्स ज़्यादा लगाना पड़ता है, और एक बार बॉडी अगर मोशन में सेट हो गई तो पहली बात तो अब जब मोशन में आ गई, और फिर हाँ नो डाउट बॉडी अगर मोशन में आ गई और हम लोग फोर्स हटा लगाना बंद कर दें तो बॉडी हल्का सा आगे जाकर रुक जाएगी। इसका मतलब बॉडी जब मूव करती है तो मूविंग कंडीशन पर भी सरफेस उस बॉडी को उसके आगे जाने वाले मोशन का अपोज करती है। इसीलिए अगर हम लोगों ने फोर्स लगाना बंद कर दिया तो हल्का सा आगे जाने के बाद में बॉडी रिटार्ड करते करते उसकी स्पीड जीरो हो जाएगी। Means friction force static condition पर भी ऑपरेट करता है, और जब एक बॉडी मोशन में सेट हो जाती है, स्लिप करने लगती है, तब भी friction force between the surfaces in contact operate करता है। इसीलिए Friction फोर्स को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, स्टैटिक एंड काइनेटिक। एग्री करते हैं। और देखा हमने कि बॉडी को जस्ट मूव कराने में हमको एफर्ट ज्यादा लगाना पड़ा।
और एक बार जब बॉडी मूव कर गई तो फिर कम फोर्स से बॉडी इजीली मूव करते चली जाती है, लेकिन हमको फोर्स अप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। ये चीज हम लोगों ने नोटिस करी, ठीक है। अब हम एक काम करते हैं, इसी एक्सपेरिमेंट को रिवर्स करके देखते हैं, ठीक है। देखो पहले केस में ध्यान देना, जब मैंने 10 न्यूटन अप्लाई किया था राइट साइड पे तो Friction फोर्स कितना आया था बताइए। जब मैंने अकेले मैंने 10 अप्लाई किया था तो Friction फोर्स कितना आया था, 30 आया था, 10 आया था कि 40 आया था? 10, 10 पे 10 आएगा, क्लियर हुआ। ये 10 अगर मैं अप्लाई करूंगा और अगर मान लीजिए 30 अप्लाई हो गया तो मैंने अप्लाई आगे किया, 30 रिवर्स मिल गया, नेट फोर्स 20 पीछे आ गया, तो मैं धक्का तो उसको आगे दे रहा हूं लेकिन ब्लॉक मुझको पुश कर देगा पीछे की तरफ, जबकि ऐसा नहीं होता है। तो मैंने जब स्टार्टिंग में 10 अप्लाई किया तो यहां से 10 मुझे मिला टुवर्ड्स लेफ्ट। अब मैं काम करता हूं, इस 10 को इधर अप्लाई करता हूं। अगर मैं इस 10 न्यूटन वाले फोर्स को, ध्यान दीजिएगा, अगर मैं इस 10 न्यूटन वाले फोर्स को इस साइड में अप्लाई करता हूं, ठीक है, तो अब बॉडी की expected direction of motion horizontal direction में टुवर्ड्स लेफ्ट साइड है, ठीक है। तो अब सरफेस जो होगी वो 10 न्यूटन के फोर्स को राइट साइड में अप्लाई करेगी, ठीक है। जब मैंने मान लीजिए यहां पर 20 भी आ गया, तो जब 20 और अप्लाई हुआ तो 20 एंड 10 30 हो गया, तो 30 भी अब इस बार हमको टुवर्ड्स राइट मिलेगा। एग्री करते हैं। इसका मतलब ये हुआ, अब देखो क्या क्या हम सीख रहे हैं उन चीजों को एक साथ कंपाइल करेंगे अब, ठीक है। और जैसे और जैसे मैंने टोटल फोर्स यहां पर 10 और अप्लाई कर दिया, 40 हो गया, 40 पर ये 40 अप्लाई करा, रुका रह गया, बच्चा आया, इस बार उसने यहां टच किया, बॉडी तुरंत मूव कर गई। तो हम क्या देख रहे हैं, स्टैटिक कंडीशन में, हम स्टैटिक कंडीशन में ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं, स्टैटिक कंडीशन में मैं जिस डायरेक्शन में जितना फोर्स अप्लाई करता हूं along the contact surface, body अगर स्टैटिक है तो उसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन पे एग्जैक्टली उतना ही फोर्स सरफेस इन कॉन्टेक्ट भी अप्लाई कर देती है। सरफेस भी जो होती है वो उस पर रिवर्स डायरेक्शन पे उतना ही फोर्स अप्लाई करती है। एग्री करते हैं, क्लियर हुआ ये? बच्चों ध्यान देना, आप इस एग्जाम्पल की बात कर लीजिए, मैं तो कह रहा हूं आप सिंपल इस वाले एग्जाम्पल की बात करिए जो हमने पहले एग्जाम्पल दिया था आपको, ठीक है ना, उस एग्जाम्पल की बात करिए। पहले केस में जब मैंने 10 अप्लाई किया तो बताइए बॉडी स्टैटिक थी कि नहीं थी? स्टैटिक थी, तो फोर्स ऑफ Friction कौन सा आएगा? स्टैटिक आएगा। कितना आया बताइए? 10 न्यूटन का, because 10 पे 10 देगा रुक जाएगा। मैंने 10 प्लस 20 अप्लाई किया, अभी भी रुका रह गया, 30 अप्लाई किया तो Friction फोर्स 30 का मिलेगा मेरे को, 30 का मिलेगा। जब मैंने इस पे 10, 20 और 10, 40 अप्लाई किया, 40 पर भी बॉडी मूव नहीं कर रही है, तो नेचुरल सी बात है 40 ही अपोजिट डायरेक्शन में मिलेगा, और मूव नहीं कर रही है तो Friction स्टैटिक होगा, तो 40 न्यूटन का मेरे को टुवर्ड्स लेफ्ट मिल गया।
एग्री करते हैं, ठीक है। इसके बाद में, यस, इसके बाद में जैसे ही एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू, देखो अभी ये केस तब था जब एक्सटर्नल फोर्स जो मैंने बाहर से अप्लाई किया अलोंग द कॉन्टैक्ट सरफेस की वैल्यू जब 10 न्यूटन थी, तो उस केस में एफ एस 10 न्यूटन आया। जब मैंने external force along the contact surface total 10 और 20 30 अप्लाई कर दिया तो Friction फोर्स भी 30 का आया। जब मैंने 10, 20 और 10, जब मैंने external force along the contact surface 40 apply किया तो Friction फोर्स भी 40 आ गया। लेकिन जब बच्चे ने टच कर दिया तो नेचुरली एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू क्लियर हुआ से 40 से हल्का सा ज्यादा हो गई, 40.001 न्यूटन भी हो गई। तो देखा मैंने कि बॉडी मूव कर गई, बॉडी क्या कर गई, मूव कर गई। और बॉडी अगर मूव कर गई, हाँ स्टिल अभी भी अपोज तो हो रहा होगा, लेकिन Friction फोर्स स्टैटिक डिफाइन नहीं हो पाएगा। कौन सा आ जाएगा, काइनेटिक आ जाएगा। तो हमने देखा कि स्टैटिक Friction की वैल्यू कांस्टेंट नहीं होती है। देखो भाई क्या सीख रहे हैं, नोट्स बन रहे हैं अपने। स्टैटिक Friction की जो वैल्यू होती है वो कांस्टेंट नहीं होती है, क्लियर हुआ ये, वो वेरी करती है और उसकी अपनी एक, अब उसकी अपनी एक मैक्स वैल्यू है। बात सही है कि भाई ये कॉन्टेक्ट सरफेस, ये सरफेस इस ब्लॉक को एक मैक्सिमम हद तक, एक लिमिट तक ही रोक पाएगी। अगर मैंने फोर्स उससे ज्यादा अप्लाई कर दिया तो फिर ये हार जाएगी और ये बॉडी को मूव करा देगी। एग्री करते हैं, बात समझ में मैंने क्या बोला हुआ है, ठीक है ना। तो न-, तो इसका मतलब अब इतने एक्सपेरिमेंट्स में कह सकता हूं, ये जो लिखा हुआ है, ये, ये लिखा हुआ है maximum value of static friction 40 newton. इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग, शब्दों को ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं, कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग मतलब अगर मैंने फोर्स टिल्टेड अप्लाई किया, देखो ऐसे ऐसे अप्लाई किया, तो इस फोर्स के दो कंपोनेंट्स होंगे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। तो जो कॉन्टेक्ट सरफेस कैसी है, हॉरिजॉन्टल है, तो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग जो कंपोनेंट आ रहा है, क्लियर हुआ ये, अगर कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग जो कंपोनेंट आ रहा है एक्सटर्नल फोर्स, क्लियर हुआ, तो अगर मैं एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू को बढ़ाते बढ़ाते 40 न्यूटन तक कर दूंगा तो 40 न्यूटन तक ये सरफेस इस बॉडी को स्लिप नहीं होने देगी। लेकिन अगर एक्सटर्नल फोर्स की value along the contact surface 40 newton से हल्का सा बड़ी हो जाएगी तो वो वैल्यू, वो वैल्यू इसकी लिमिट से बाहर हो जाएगी और बोलेगा नहीं हैंड्स अप यार, नहीं मैं सेफ नहीं कर सकता हूं, अब इसको स्लिप कराइए, इसको जाने दो आगे। एग्री करते हैं। Maximum value of static frictional force, maximum value of static frictional force जहां तक बॉडी स्टैटिक रहती है उसको बोलते हैं लिमिटिंग Friction. क्या बोलते हैं? लिमिटिंग Friction. ध्यान देते रहिएगा, उसको हम क्या बोलेंगे? लिमिटिंग Friction. उसका सिंबल क्या बेटे होता है? F S max.
एफ एस मैक्स की जो बेटे वैल्यू होती है, मैं भी आगे लिखवाऊंगा, यस, वो आती है म्यू एस इंटू एन। कितनी आती है? म्यू एस इंटू एन। ध्यान दीजिएगा, बस बस सुनते रहिए मैंने क्या बोला। एफ एस मैक्स की जो वैल्यू आती है कितनी आती है? Mu S into N. N से आप अवेयर्ड हैं, एन क्या है? नॉर्मल रिएक्शन। क्लियर हुआ? म्यू एस, म्यू एस को हम बोलते हैं, मैं लिखवाऊंगा अभी आपको आगे, इसको बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ, अभी क्या समझना आपको है, coefficient of static friction. Coefficient of क्या बोलते हैं? Static friction. इसको हम आगे डीप में पढ़ेंगे, अभी सिंपल समझिएगा, ठीक है। म्यू एस की वैल्यू जनरली एक से छोटी होती है, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ये एक के बराबर भी हो सकती है, एक से बड़ी भी हो सकती है, लेकिन जनरली म्यू एस की वैल्यू जो होती है वो एक से कम से point eight, point five, point four ऐसे होती है। एग्री करते हैं, ठीक है। अब जरा ध्यान दो बच्चे, अगर मैं कह रहा हूं मान लीजिए इसी प्रॉब्लम में म्यू एस की वैल्यू थी मान लीजिए पॉइंट वन और ये जो बॉडी थी उसका मास, जो बॉडी थी उसका मास था मान लीजिए 40 किलोग्राम। तो जरा मैं एफ एस मैक्स की वैल्यू को निकाल के देखता हूं। इसको क्या बोलते हैं? Limiting friction, maximum value of static friction. ये इतना, ये मैक्स वैल्यू है। अगर, अगर कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग हद से हद तक मैक्सिमम इतना फोर्स अप्लाई करोगे तो बॉडी रुकी रहेगी, अगर इससे हल्का सा ज्यादा अप्लाई कर दिया बॉडी मूव कर जाएगी, स्लिप कर जाएगी। तो बेटा ये कितना होगा? म्यू एस इज पॉइंट वन और देखो एन, एन एफबीडी बनाइए ना, ये ऊपर जाएगा ना ये नीचे जाएगा, तो एन इक्वल टू क्या देखो बेटे आ गया M G, N equal to आ गया एम इंटू जी, एम कितना है 40 के जी, जी इज 10 ले लीजिए, देखो ये आपका आ गया 40 न्यूटन। मैंने वैल्यू ऐसी रखी हुई है ताकि वो एग्जैक्टली इतना आ जाए। एफ एस मैक्स कितना आ गया 40 न्यूटन आ गया। मतलब जब मैंने फोर्स 10 अप्लाई किया तो 10 जो फोर्स है वो 40 से कैसा है, कम है, छोटा है, तो इसका मतलब इसकी लिमिट के अंदर है, तो ये बॉडी को स्लिप नहीं करने देगा। क्लियर हुआ? लेकिन ध्यान दो बच्चे, जब मैंने 10 अप्लाई किया तो बताइए इसने 40 अप्लाई किया था कि 10 अप्लाई किया था रिवर्स में? जब मैंने 10 अप्लाई किया तो इस सरफेस ने रिवर्स डायरेक्शन में 40 नहीं अप्लाई किया। ऐसा कभी नहीं होता है कि मैंने बॉडी को धक्का यहां पर दिया 10 से 40 रिवर्स में अप्लाई हुआ और बॉडी धक्का मैं आगे दे रहा हूं लेकिन ब्लॉक मेरे को पीछे धक्का दे रहा है, ऐसा नहीं हो सकता कभी भी। क्लियर हुआ? प्रैक्टिकल देखिए, तो जब मैंने इसको 10 अप्लाई किया तो 10 न्यूटन इसकी मैक्सिमम वैल्यू से छोटा है। क्लियर हुआ? तो बॉडी मूव नहीं कर पाएगी और जितना सप्लाई करना होगा, 10 मैंने मांगा तो 10 इसने सप्लाई कर दिया, तो 10 से 10 कैंसिल करके 0 आ गया। जब मैंने 30 अप्लाई किया तो 30 भी इसकी लिमिट के अंदर है, तो उसने 30 ही रिवर्स में दे दिया और ये आ गया। जब मैंने 40 अप्लाई किया, 40 भी इसकी लिमिट में जस्ट बराबर है, तो 40 पे इसने कंप्लीट 40 अपना दे दिया और बॉडी को रोक दिया। जब बच्चा टच करने आया तो 40.001 भी हो गया, तो 40.001 इसकी लिमिटिंग Friction से एफ एस मैक्स से एक्सीड कर गया। बोलेगा नहीं यार मुझसे नहीं हो पा रहा है, बॉडी को मूव करने दो, बॉडी मूव कर गई। एग्री करते हैं? तो जरा सोचिए, Friction फोर्स की वैल्यू ये नहीं होती है, Friction force, static friction force की जो वैल्यू होती है वो कभी भी एफ एस मैक्स के बराबर नहीं आती है। ध्यान देना, स्टैटिक Friction फोर्स की वैल्यू कभी भी एफ एस मैक्स के बराबर नहीं आती है। स्टैटिक Friction फोर्स की वैल्यू तो केवल आती है एक्सटर्नल फोर्स के बराबर, और एक्सटर्नल फोर्स का वो कंपोनेंट के बराबर आती है जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग था। देखो भाई, जब मैंने 10 अप्लाई किया था तो एफ एस कितना मिला था, 10 मिला था। 10 जब मैंने इसका F S equal to 10 equal to F E X T, जब मैंने मिल करके 30 अप्लाई किया था तो देखो देखिए एफ एस की वैल्यू 30 आ गई थी। मतलब जितना एक्सटर्नल फोर्स, मैं बार बार बोल रहा हूं, जितना एक्सटर्नल फोर्स आप कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग अप्लाई करेंगे, कहां अप्लाई करेंगे, कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग अप्लाई करेंगे, क्लियर हुआ, उतना ही अपोजिट डायरेक्शन पे अगर वो लिमिट के अंदर होगा तो उतना ही एग्जैक्टली सेम अपोजिट डायरेक्शन में Friction फोर्स ऑपरेट हो जाएगा। तो Friction फोर्स की वैल्यू जो होती है वो एक्सटर्नल फोर्स के उस कंपोनेंट के बराबर आती है जो अलोंग the contact surface होता है, प्रोवाइडेड उस एक्सटर्नल फोर्स की जो वैल्यू है, क्लियर हुआ, वो लिमिटिंग Friction के बराबर या उससे कम होनी चाहिए। ठीक है, तो हमने बातों बातों में देखा कि स्टैटिक Friction फोर्स की जो वैल्यू होती है वो, वो एफ एक्सटर्नल के बराबर आती है। इसका मतलब स्टैटिक फ्रिक्शनल फोर्स वेरिएबल है। इसका एफ एस मैक्स तो 40 न्यूटन का है, ये ब्लॉक यहां रखा हुआ है और मैं टच भी नहीं कर रहा हूं। जब मैं टच ही नहीं कर रहा हूं, बताइए तो बताइए मैंने कितना फोर्स अप्लाई किया इस पे अलोंग the surface, zero. तो जीरो फोर्टी से कम है तो उतना ही जीरो अप्लाई कर देगा, तो उस केस में स्टैटिक Friction जीरो आ गया। एग्री करते हैं, क्लियर हो गया। ये मैंने 10 अप्लाई किया तो 10 आया, मतलब ये वेरी करता है। स्टैटिक Friction फोर्स कांस्टेंट force नहीं है, ये वेरिएबल फोर्स है। और सुनिए, और अच्छा बोलेंगे, मैं बोलूंगा ये सेल्फ एडजस्टिंग है। मैं क्या बोलूंगा, ये सेल्फ एडजस्टिंग है। देखो बच्चे, इसी को देखते रहिएगा। 40 की कैपेसिटी थी, मैंने 10 अप्लाई किया राइट साइड पे, तो उसने 10 दिया लेफ्ट साइड पे। अब मैं अगर मैं 40 अप्लाई करता हूं, यहां से लेफ्ट साइड पे अप्लाई करता हूं तो 40, तो सॉरी मैंने 10 अगर अब, अब मैंने 10 अप्लाई किया टुवर्ड्स यहां से इस साइड से अप्लाई किया, टुवर्ड्स लेफ्ट अप्लाई किया, तो अब Friction फोर्स आएगा तो 10 का ही टुवर्ड्स राइट आ जाएगा। मतलब ये अपने आप को डायरेक्शन में एडजस्ट कर रहा है, ये अपने आप को मैग्नीट्यूड में भी एडजस्ट करता है। देखो 10 दिया तो 10 आया, 30 अप्लाई किया, 30 भी लिमिट के अंदर था तो 30 आया, तो इसका मैग्नीट्यूड भी अपने आप को एडजस्ट करता है। तो it is क्या हो गया, सेल्फ एडजस्टिंग। ये अपने आप को एडजस्ट कर लेता है and it adjust itself into both magnitude as well as in direction. ये अपने आप को मैग्नीट्यूड में और डायरेक्शन दोनों में अपने आप को क्या करता है, ये एडजस्ट करता है।
क्लियर है बच्चों? अगर आपको ये डायग्राम क्लियर हो गया होगा तो गारंटी इस बात की है कि आपको आगे कुछ भी दिक्कत नहीं पड़ने वाली है, ठीक है। और जब तक क्लियर ना हो तो एक दो बार आप इसको, इस वीडियो को रिवाइज, रिवाइंड करके भी बार बार सुनेंगे मेरे शब्दों को, तो धीमे धीमे वो चीज़ बैठ जाएगी। चलिए, तो अब बच्चों मैंने आप लोगों को अभी जब बॉडी मूव कर गई, जब मतलब बच्चे ने टच करके बॉडी मूव करा दी, जब बॉडी मूव कर जाएगी तो Friction फोर्स कौन सा आ जाएगा, काइनेटिक आ जाएगा, उसको डिस्कस बाद में करेंगे, because पहले बॉडी स्टैटिक से मैं काइनेटिक में लेके तो आऊं पहले। तो बेटे हमारी अब हेडिंग बनेगी स्टैटिक Friction. हेडिंग हमारी क्या बनेगी, स्टैटिक Friction. यस, जो जो भी पॉइंट लिखे हुए हैं ये सारे के सारे पॉइंट मैं आप लोगों को भी इसी एग्जांपल में एक्सप्लेन कर चुका था, ठीक है ना। मैं फिर भी एक बार फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा और फिर आप स्क्रीन को पॉज करके इसको नोट भी करेंगे। फर्स्ट पॉइंट, स्टैटिक Friction की इसकी डेफिनेशन हो गई, ये उसकी क्या हो गया, डेफिनेशन हो गया, क्लियर है। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट मैं अभी आपको दोबारा एक्सप्लेन करूंगा, बाकी मैं आपको तीनों पॉइंट ये एक्सप्लेन कर चुका हूं ऑलरेडी। फ्रिक्शनल फोर्सेस, देखो ये डेफिनेशन उसकी हो गई। स्टैटिक Friction की डेफिनेशन क्या है, the frictional force between the two surfaces before the relative motion के आफ्टर the motion के पहले, है ना। तो frictional force between the two surfaces before the relative motion actually starts. Relative motion start होने के जस्ट पहले जो फोर्स आता है Friction का, उसको बोलते हैं स्टैटिक Friction, कहीं कोई डाउट नहीं होना चाहिए। Second point, most important point, second point तो क्या है, कॉज। कि बेसिकली स्टैटिक Friction का कॉज क्या है, ऐसा क्यों हो, क्या ऐसा होता है, क्या ऐसी मैकेनिज्म है इसके थ्रू स्टैटिक Friction ऑपरेट होता है, लगता है। एग्री करते हैं, ठीक है बच्चों, ध्यान दीजिएगा जरा, समझने की ट्राई करना मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ठीक है। देखिए पहली बात तो हमको ऐसा लग रहा है, इस डायग्राम को आप बनाएंगे भी, ठीक है ना। फर्स्ट आपने पॉइंट नोट कर लिया, इसके बाद सेकंड नोट करने के बाद में आप इस वाले गैप में इस डायग्राम को बनाएं, डायग्राम को बनाएंगे। देखो बच्चे क्या है, जैसे कि हम लोगों ने एक डायग्राम बनाया कि ये सरफेस है और ये ब्लॉक है, सरफेस रियल है मींस रफ सरफेस है, ठीक है। तो हमें ऐसा अपेरेंटली फील हो रहा है कि इसकी कंप्लीट सरफेस, पूरी पूरी सरफेस, पूरा पूरा इस ब्लॉक का ये एरिया, कंप्लीट एरिया इस सरफेस के कांटेक्ट में है, जबकि ऐसा एक्चुअली में होता नहीं है। अगर हम इसको मैग्नीफाई करके देखो, मैंने इस स्मॉल से पोर्शन को थोड़ा सा बड़ा मैग्नीफाई किया, तो अगर हम इसको मैग्नीफाई करेंगे तो हम देखेंगे कोई भी सरफेस परफेक्ट स्मूथ नहीं है, कोई भी सरफेस परफेक्ट फ्लैट नहीं है, परफेक्ट स्मूथ नहीं है। सरफेस हमको लग रही थी कि ये ऐसी है, जबकि असली में अगर इसको मैं माइक्रोस्कोप देखूंगा तो ये हमको जिग जैग ऐसे रैंडमली मिलेगी। ऐसी तो ब्लॉक की सरफेस है, ब्लॉक भी आपको लग रहा था, लेकिन जब मैं इसको माइक्रोस्कोप से ऑब्जर्व करूंगा तो ब्लॉक भी आपको कुछ ऐसा ही अपीयर होगा।
क्लियर हुआ ये? ये मैंने बहुत मैग्नीफाई करके जब देखाएंगे तो देखेंगे नहीं यार हमें लग रहा था ये ऐसे है लेकिन असली में ये ऐसे ऐसे है। क्लियर हुआ? ये लॉ ऑफ नेचर है, ये मानना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, लोग पढ़ चुके हैं ग्रेविटेशन, नाम सुना है क्लास नाइन टेंथ में हम लोगों ने कि gravitational force act, gravitational force is always attractive in nature and it is a force of attraction between the two masses. दो मासेस अगर हैं तो हमेशा एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे और उस अट्रैक्टिव फोर्स को हम क्या बोलते हैं? Force of gravitation, gravitational force बोलते हैं। क्लियर हुआ बच्चे? अब देखो बच्चे ध्यान दो, <clears throat> gravitational force, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, देखिए यहां पर ये एक मास है, ये मास इस ब्लॉक का हो गया पार्टिकल और ये पॉइंट इस सरफेस का हो गया। ऐसे देखो देखिए बहुत सारे सारे ये पॉइंट्स आ रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे सारे पॉइंट, ये देखिए ये कॉन्टेक्ट में जो पॉइंट आ रहे हैं, तो ये सरफेस का ये वाला पॉइंट ब्लॉक के इस वाले पॉइंट को दोनों मासेस हैं क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। एग्री करते हैं तो आप नोटिस इमेजिंग करिए कि देखिए ये सरफेस पूरी, ये ब्लॉक बना हुआ है, ब्लॉक ऐसे होगा पूरा पूरा, ये सरफेस आई कॉन्टेक्ट में, सरफेस कुछ रैंडमली ऐसी होगी, नीचे से ऐसी होगी। क्लियर हुआ ये? तो आप जरा ध्यान दें तो दोनों अलग दोनों अलग अलग जो बॉडीज हैं, सरफेस और ये ब्लॉक के बीच में जो मासेस के बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्स इन्वॉल्व होगा, तो हम बोल सकते हैं उनके इससे एक बॉन्ड बन गए। बहुत सारे सारे इमेजिंग करिए कि सरफेस पे बहुत सारे सारे ऐसे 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 हर जगह बॉन्ड बने हुए हैं। एग्री करते हैं? यस। ये जो बॉन्ड है वो क्या है, इंटर दो दो मॉलिक्यूल होंगे या एटम होंगे। एग्री करते हैं, अलग अलग में है तो क्या बोलेंगे, इंटर मॉलिक्यूलर एटॉमिक बॉन्ड या intermolecular intermolecular bonds. Agree करते हैं, ठीक है, इंटर एटॉमिक बॉन्ड भी बोल सकते हैं। तो बेसिकली जो ये इनके बीच में जो अट्रैक्टिव बॉन्ड बना, जो अट्रैक्टिव फोर्स इन्वॉल्व हुआ, ठीक है ना, ये ऐसे बॉन्ड बन गए। अब अगर हम इस बॉडी को आगे धक्का देंगे तो पहले मेरे को इन बॉन्ड को ब्रेक करना पड़ेगा। जब ये बॉन्ड टूटेंगे तभी तो बॉडी आगे जा पाएगी। तो ये जो जो सारे सारे जो बॉन्ड बने हुए हैं, इन सारे सारे बॉन्ड की जो नेट वैल्यू आती है उसको बोलते हैं एफ एस मैक्स। क्या बोलते हैं? F S max, maximum bond की स्ट्रेंथ है ये, कि अगर आपको बॉडी को मूव कराना है तो सारे सारे बॉन्ड आपको तोड़ने पड़ेंगे तभी मूव कर पाएगी। तो जब बच्चे, जब हमने 40 अप्लाई किया था तो ऑलमोस्ट सारे बॉन्ड टूट गए थे, एक बॉन्ड केवल रह गया था, इसलिए बॉडी मूव नहीं कर पा रही थी। जो बच्चा आया जस्ट टच किया तो उससे आखिरी वाला बॉन्ड भी ब्रेक कर गया और बॉडी इजिली क्या कर गई, मूव कर गई। बात समझ में आई? क्लियर हो गया ये? यस। तो इसका मतलब ये हुआ कि स्टैटिक Friction का जो कॉज था वो भी क्लियर हो गया कि it arises due to the strong atomic और molecular force of attraction between the two surfaces at the point of actual contact. हाँ, at the point of क्या बोला गया, At the point of actual contact. अब यहां पर ये एक्चुअल कॉन्टैक्ट क्यों बोला गया समझते हैं बच्चों। ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू अगर आपने पढ़ी होगी तो ये क्या आती है, G M one M two by R square. Force of gravitation जो होता है वो इनवर्स स्क्वायर लॉ को ओबे करता है। देखिए डिस्टेंस के बढ़ जाने पर फोर्स बहुत जल्दी कम हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप देखिए तो और जैसे जब ये आर मिनिमम होगा, और देखो सिंपल से जब आर की वैल्यू बहुत कम होगी तो आर मिनिमम तो वन अपॉन are है तो एफ कैसा हो गया, मैक्सिमम हो गया। अगर आर मिनिमम है तो एफ कैसा हो जाएगा, मैक्स हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा। बच्चे समझ में आ रहा क्या बोल रहा हूं मैं ये? तो अगर आप ध्यान दें बच्चे तो इस केस में मैक्सिमम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो आएगा केवल उन जगह पर आएगा जो एक्चुअल में बहुत पास पास होंगे। इसके और इसके बीच में गैप बढ़ गया तो फोर्स बहुत कम हो गया, तो ये इसका कोई बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस नहीं होगा। इसलिए जो एक्चुअल कॉन्टेक्ट में आते हैं उनके बीच में आर बिल्कुल टेंडिंग टुवर्ड जीरो है, आर बहुत कम है तो फोर्स बहुत लार्ज हो गया। क्लियर हुआ ये? तो वही सारे सारे बॉन्ड्स इफेक्टिव बॉन्ड बन पाते हैं, वही एफ एस मैक्स में कंट्रीब्यूट करते हैं। तो I think शायद क्लियर हो गया होगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट मैंने एक्सप्लेन किया था, स्टैटिक Friction is self adjusting. ये अपने आप को क्या करता है, सेल्फ में एडजस्ट कर लेता है। और कैसे करता है, मैग्नीट्यूड में। अगर एफ एस मैक्स 40 था, मैंने 10 अप्लाई किया तो 10 दिया, 40 नहीं दिया। मैंने 30 अप्लाई किया तो 30 दिया, 40 नहीं दिया। और जिस डायरेक्शन में मैं अप्लाई करता हूं उसके अपोजिट डायरेक्शन में कर देता है। मैंने अप्लाई किया ईस्ट में तो वो वेस्ट में सप्लाई किया, मैंने अप्लाई किया वेस्ट में तो उसने कहां पर सप्लाई किया, ईस्ट में। मतलब अपनी डायरेक्शन को भी वो सेल्फ में एडजस्ट कर देता है। तो क्लियर हो गया होगा कि and it adjust both in magnitude and in direction. Next point, its magnitude. अगर हम इसके मैग्नीट्यूड की बात करें, अगर हम इसकी वैल्यू की बात करें तो its magnitude is always equal to, मैंने भी एक्सप्लेन किया था, एफ एस की जो वैल्यू आती है, देखिए एफ एस की जो वैल्यू आ रही थी वो कभी भी एफ एस मैक्स के बराबर नहीं आ रही थी ना। एफ एस मैक्स तो केवल वो चेक करने के लिए होता है कि कितने मैक्सिमम फोर्स तक ये बॉडी, इस ये सरफेस इस बॉडी को रोक पाएगी, मूव करने से रोक पाएगी। क्लियर हुआ? हाँ, एफ एस की जो वैल्यू आती है वो बराबर आती है कि कितना मैंने external force along the contact surface apply किया हुआ है। जितना अप्लाई करूंगा उतना उसी के बराबर अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स दे देगा। वही लिखा हुआ है कि its magnitude is always equal to the magnitude of the external effective force. Effective का मतलब क्या हुआ कि component of the external effective force, अगर इफेक्टिव फोर्स बाहर से ऐसे लग रहा था और सरफेस हॉरिजॉन्टल है तो इसका कंपोनेंट जो कॉन्टैक्ट सरफेस के अलोंग होगा उसकी बात की गई है। तो component of the external effective force along the contact surface उसी के बराबर आ जाएगा, और डायरेक्शन जो होगी वो इस फोर्स के बाहर वाले से बाहर से अप्लाई करने वाले फोर्स की डायरेक्शन के जस्ट अपोजिट होगी। तो एंड इस direction is always opposite to that of the external effective force. Agree करते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा है, maximum value of the force of static friction. मैंने क्या बोला, क्या लिखा हुआ है, maximum value of the force of static friction. Static friction के फोर्स की मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है ना, अप टू विच, जहां तक बॉडी रुकी रहती है, body remain at rest is called limiting friction F S max. उसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एफ एस मैक्स बोलते हैं, ठीक है। तो एफ एस मैक्स जो होता है वो रेंज का मैक्स वैल्यू होती है, ठीक है, क्लियर हुआ ये। तो यहां is called limiting friction. इसके आगे आप नोट करिएंगे, लिखेंगे मैथमेटिकली। अगर हम अब मैथमेटिकली बात करें, ठीक है ना, ठीक, तो मैथमेटिकली लिखिए F S, sorry, F S max limiting friction, mathematically F S max is found to be proportional to the normal reaction N. N stands for क्या होता है बेटे है, नॉर्मल रिएक्शन, कर चुके हैं पहले से, ठीक है ना। अब मैंने प्रोपोर्शनलिटी को रिमूव किया तो यहां पर एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट आएगा। इस प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को लिखा मैंने म्यू एस, तो F S max equals to क्या बेटे आ गया, mu S into N, mu S into N, where यहां पर जो सिंबल हैं उनके मीनिंग की बात करेंगे। Where mu S, mu S को बोलते हैं हम लोग हैं कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक Friction. क्या बोलते हैं इसको हम लोग हैं, कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक Friction, ठीक है। और एन जो है, एन ये हो गया normal reaction, normal reaction. Mu S को बोला जाता है coefficient of static friction. Clear हुआ। अब ऑब्वियस सी बात है, ये जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट म्यू एस है, ये दोनों कॉन्टेक्ट सरफेसेस की प्रॉपर्टी पे डिपेंड करेगा। देखिए, जैसे कि समझिए बात को कि जैसे कि ये जो सरफेस थी और ये जो ब्लॉक था, ये इसका, इन दोनों के जो कॉन्टेक्ट सरफेस आ रही हैं उस पर डिपेंड करेगा कि भाई हो सकता है कि ये ब्लॉक वुड का हो और ये रोड हो। क्लियर हुआ, ठीक है ना। और रोड ड्राई है, अब अगर रोड ड्राई है और ये वुड का है तो Friction ज्यादा हो गया, ठीक है, ज्यादा रफ हो गया। अगर मान लीजिए रोड वेट है, पानी गिर गया, अब अगर ब्लॉक को स्लिप कराएंगे तो ब्लॉक इजीली स्लिप कर जाता है। क्लियर हुआ ये। अगर मान लीजिए स्नोफॉल हो गया, अब आइस में सरफेस ये आइस की है, इस पे ब्लॉक को मूव कराएंगे तो ब्लॉक को स्टैटिक कंडीशन से मूव कराना में हमको एफर्ट कम लगाना पड़ेगा। इसका मतलब जो म्यू एस है, पहली बात तो जो म्यू एस था कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक Friction, इसकी वैल्यू डिपेंड करती है nature of contact surfaces. Clear हुआ ये, ठीक है, यस। तो एक बात मैं ये कह सकता हूं, ठीक है, कि the value of mu S, the value of mu S means coefficient of static friction depends on The nature of, nature of surfaces, ये हमने पहला पॉइंट और क्लियर किया, सरफेसेस इन कॉन्टैक्ट, कि कॉन्टैक्ट, अ, आइस का ब्लॉक से हो रहा है, ड्राई रोड का ब्लॉक से हो रहा है, वेट रोड का ब्लॉक से हो रहा है, किससे हो रहा है, एग्री करते हैं, उस पर भी म्यू एस की वैल्यू चेंज कर जाएगी। तो it depends on the nature of surfaces in contact. ठीक है, मैंने इसको इक्वेशन नंबर वन लिखा, लिखा भी again consider equation number one, that is F S max means limiting friction equals to mu S times N. Now यहां से मैं म्यू एस की वैल्यू को अगर निकालूं तो ये बेटे आ जाएगा F S max divided by N. अब सिंपल सी बात है बेटे, F S max friction limiting friction force, ये भी फोर्स है ना, तो ये भी बेटे किस में आएगा, ये फोर्स अगर है तो इसका मतलब ये भी इसका डायमेंशनल फार्मूला फोर्स से मैच करेगा, तो M L T minus two तो आएगा। और normal reaction is also kind of real force, ये भी फोर्स है, तो इसका डायमेंशनल फार्मूला भी फोर्स से मैच करेगा, M L T minus two. Yes, इसका मतलब क्या हो गया कि mu S coefficient of static friction is a dimensionless, is a unitless constant. Yes, तुम यहां से ये भी कह सकता हूं कि बच्चों यहां से हमने ये भी कह सकते हैं कि mu S is unitless, unitless as well as dimensionless, dimensionless constant. Yes, तो म्यू एस जो है वो एक यूनिटलेस और डायमेंशनलेस कांस्टेंट है। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट, ये जो म्यू एस होता है, ठीक है ना, म्यू एस की वैल्यू जनरली देखते हैं, जनरली मैंने पहले लिखा जनरली, जनरली यस, और जनरली को मैंने लाइन किया, जनरली ऐसा देखा गया, जनरली देखा गया, जनरली, ठीक है ना, ठीक, क्या देखा हमने कि म्यू एस की जो वैल्यू होती है वो लेस देन वन जनरली, मैं फिर से बोल रहा हूं जनरली, ठीक है ना, म्यू एस की वैल्यू जनरली नॉर्मल केसेस में एक से कम आती है, बट कभी कभी ये एक के बराबर भी आ जाती है, और कभी कभी सरफेस अगर बहुत रफ हो जाती है तो एक से बड़ी भी हो जाती है, डिपेंड करता है कि सरफेस कितने हद तक रफ है, ठीक है ना। तो जनरली मैंने बोला कि म्यू एस की वैल्यू एक से कम आती है। एग्री करते हैं बच्चों? ठीक है, एक पॉइंट और रह गया है, पहले हम उसको भी डिस्कस कर लेंगे, ये आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है। नाउ अब देखो बच्चे, हमने एक बात तो क्लियर कर ली थी अभी हमने जितना उस एग्जाम्पल से जो हमने एक रेफरेंस में एग्जाम्पल लिया था उससे देखा हमने कि स्टैटिक Friction फोर्स की वैल्यू एफ एस की वैल्यू एफ ई एक्स टी होती है और एफ एस की मैक्स वैल्यू जो होती है वो F S max limiting friction. अगर हमने लिमिटिंग Friction फोर्स से ज़्यादा एक्सटर्नल फोर्स कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग अप्लाई कर दिया तो बॉडी डेफिनेटली 100% मूव कर जाएगी, काइनेटिक कंडीशन पे आ जाएगी। क्लियर हो गया ये। तो यहां पर अगली जो मैं एरो बना रहा हूं वो अगला एरो वो भी क्लियर होना चाहिए हम लोगों को। रेंज, ऑब्वियस सी बात है अगर ये वेरी कर रहा है तो पक्का रेंज होगी। तो range of static friction, range of मैंने क्या बोला, स्टैटिक Friction, स्टैटिक Friction की रेंज क्या होगी, ठीक है बेटे। रेंज होती है मिन टू मैक्स, रेंज क्या होती है, मिन टू मैक्स, ठीक है। मिनिमम बताइए, मिनिमम क्या हो सकता है भाई, जितना मैं अप्लाई करूंगा उतना वो देगा रिवर्स में, अगर वो रोक पाए अपने आप को तो। तो बताइए मिनिमम मैं कितना अप्लाई करूं, जीरो। अगर मैं मैंने अप्लाई नहीं किया, ठीक है, तो इसका एफ एस मैक्स है मान लीजिए 40 न्यूटन और मैंने अप्लाई जीरो किया तो जीरो मुझे मिलेगा। मैग्नीट्यूड जीरो से कम तो नहीं हो सकता है भाई, magnitude mod, mod is always positive और जीरो। तो इसका मतलब ये तो क्लियर हो गया कि एफ एस रेंज की बात करेंगे, ठीक है, तो एफ एस का, एफ एस का जो मिनिमम वैल्यू आएगी, मिनिमम वैल्यू वो जीरो आएगी, और एफ एस की जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी उसको बोलते हैं लिमिटिंग Friction, वो होती है म्यू एस इंटू एन। तो मैं कह सकता हूं कि जो एफ एस है, पहली बात सुनो, एफ एस है उसकी रेंज क्या हो गई, जीरो से लेकर के, यस कितना, जीरो से लेकर के एफ एस मैक्स तक, लिमिटिंग Friction तक, ये इसकी रेंज हो गई, ठीक है। इसी को अगर मैं और अच्छा लिखूं, ध्यान देना बच्चे, एफ एस की वैल्यू क्या होती है, एफ एस की वैल्यू तो बराबर होती है एक्सटर्नल फोर्स के, इफेक्टिव एक्सटर्नल फोर्स के उस कंपोनेंट के बराबर होती है जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आता है। और एफ एस की मिनिमम जीरो और एफ एस का जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी एफ एस मैक्स, और एफ एस मैक्स का फार्मूला होता है mu S into N. I think ये जो लिखा मैंने हुआ है वो इससे भी और ज्यादा आपको चीजों को क्लियर कर रहा है, ठीक है। तो ये आ गया, एक हेडिंग बननी थी रेंज ऑफ स्टैटिक Friction, ये आपने नोट कर लिया, range of static friction. Range क्यों आई, because ये वेरी कर रहा था, जो वेरी करेगा उसका पक्की रेंज होगी। रेंज कहां से कहां तक आएगी, मिन टू मैक्स आएगी, ठीक है। बच्चों जितना डिस्कस किया हम लोगों ने, अगर उसको हम समराइज करें तो मैं कह सकता हूं कि इफ अगर एफ एक्सटर्नल, मैं बार बार लिखता हूं एफ एक्सटर्नल, इसका मतलब क्या होता है कि एक्सटर्नल फोर्स का वो कंपोनेंट जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आ रहा है, जो बॉडी को मूव कराने की ट्राई कर रहा है। क्लियर है? अगर मैंने फोर्स ऐसे अप्लाई किया और कॉन्टेक्ट सरफेस हॉरिजॉन्टल है तो इसका ये जो कंपोनेंट होगा वो कभी मूव कराने की ट्राई नहीं करेगा, इसका केवल ये वाला जो पार्ट होगा वो मूव कराने की ट्राई करेगा। तो इस एफ, इस एफ का ये वाला जो पार्ट होगा वो हमारे नोट्स के अकॉर्डिंगली एफ ई एक्स टी होगा। एग्री करते हैं? बाकी एग्जाम्पल से क्लियर हो पाएगा। बहुत चीजें ऐसी होती हैं जो थ्योरी से एक लिमिट तक क्लियर हो पाती हैं, विदाउट एग्जाम्पल एक लिमिट के आगे हमें चीजें क्लियर नहीं हो पाती हैं। ठीक है। इफ अगर if F E X T is less than और equal to F S max, yes, बताइए जो मैंने बाहर से फोर्स अप्लाई किया उसका component along the contact surface अगर लिमिटिंग के बराबर है या उससे छोटा है, बताइए बॉडी मूव करेगी कि नहीं करेगी? नहीं करेगी, because capacity जितनी उसकी है अपने आप को रोकने की, या तो जो मैं बाहर से अप्लाई कर रहा हूं उसके बराबर है तभी रोक लेगा, या कम है तभी रोक लेगा। एग्री करते हैं? तो अगर ऐसा होगा, अगर ऐसा है, क्लियर हुआ, then ध्यान दो बच्चे, then frictional force F की वैल्यू क्या आएगी? एफ एस की एफ के, एफ एस आएगी। बॉडी स्टैटिक होगी, then F equal to F S, और एफ एस की वैल्यू एफ एस मैक्स नहीं होगी, एफ ई एक्स टी जितना अप्लाई करूंगा उसी के बराबर अपोजिट डायरेक्शन में सप्लाई कर देगा। और अगर ऐसा हो जाए, इफ अगर एक्सटर्नल इफेक्टिव फोर्स की वैल्यू, इफेक्टिव मींस हो गया उसका वो कंपोनेंट जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आ रहा है, उसकी वैल्यू अगर एफ एस मैक्स से एक्सीड कर गई, यस, अब बताइए बॉडी क्या करेगी? अब बॉडी अपने आप को मोशन में सेट कर लेगी, मूव कर जाएगी। अगर ऐसा है तो उस केस में Friction फोर्स की वैल्यू नेचर जो होगा वो के एफ के मींस काइनेटिक आ जाएगा, और यहीं से हमारी हेडिंग अब क्या बन जाएगी? काइनेटिक Friction बन जाएगी। बच्चों स्टार्ट करते हैं concept of kinetic friction. Kinetic friction हम लोगों ने स्टैटिक में देखा था कि जब अप्लाइड एक्सटर्नल इफेक्टिव, मैं बार बोलता हूं एक्सटर्नल इफेक्टिव, इफेक्टिव का मतलब ही होता है कि एक्सटर्नल फोर्स का वो कंपोनेंट जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आ रहा है उसकी वैल्यू अगर limiting friction F S max से एक्सीड कर जाती है, ज़्यादा हो जाती है, तो फिर, फिर लिमिटिंग Friction बोलता है यार कि मेरे से तो अब ये बैलेंस नहीं हो पा रहा है, अब बॉडी को मूव करा देता है। तो जैसे बॉडी मूव कर गई, फिर देखा कि बॉडी जब मूव कर जाती है और अगर हम फोर्स लगाना बंद कर देते हैं तो बॉडी हल्का सा आगे जाने के बाद रुक जाती है, मतलब अभी भी अपोज में फोर्स आता है सरफेस से। तो वो फोर्स, अब force of oppose, oppose, opposition वाला फोर्स क्लियर हुआ, जो तब ऑपरेट करता है जब दो सरफेसेस के बीच में एक्चुअल में रिलेटिव मोशन हो रहा होता है, स्लिपिंग हो रही होती है, उसको बोलते हैं काइनेटिक Friction, सिंबल एफ के। ठीक है, देखो बच्चों वही लिखा रखा हुआ है कि if the applied force is more than the limiting friction F S max, then the body sets in motion, body motion में आ जाती है। So the opposing force That act between the two surfaces in contact one when one body actually moving over the surface of another body is defined as is called kinetic friction FK. Agree करते हैं। अब सेकंड पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये बता रहा है कि कॉज ऑफ काइनेटिक Friction क्या होता है। जैसे मैंने बताया आपको कि भाई स्ट्रॉन्ग एटॉमिक और मॉलिक्यूलर जो बॉन्ड होते हैं between the two surfaces at the point of actual contact, clear हुआ, वो कॉज होता है स्टैटिक Friction का। वैसे ही काइनेटिक Friction का कॉज क्या होता है, ठीक है, जरा बच्चों ध्यान दीजिएगा, समझने की ट्राई करिएगा। अभी इसको मैं इसलिए भी मैं इसको रीड नहीं कर रहा हूं, हमको पता है। फिर से उसी डायग्राम पे आता हूं। जैसे मैंने क्या करा, मैंने एक ब्लॉक लिया, ठीक है, और इस ब्लॉक को, ठीक है, मैंने एक सरफेस पे प्लेस किया। इस ब्लॉक को मैंने क्या किया, एक सरफेस पे प्लेस किया। तो हमें ऐसा अपेरेंटली फील हो रहा है कि कंप्लीट जो एरिया आ रहा है वो कॉन्टेक्ट में आ रहा है। लेकिन अगर हम इसी का माइक्रोस्कोपी व्यू बनाएंगे, इसी को छोटे को अगर मैं मैग्नीफाई करके देखूंगा, ऑब्जर्व करूंगा, तो सरफेस कभी भी परफेक्ट फ्लैट नहीं हो सकती है। ये भी जो होगा, ये वाला भी थोड़ा सा जिग जैग ऐसा ही कुछ होगा। मैग्नीफाई फॉर्म में अगर मैं देखूंगा तो सरफेस कुछ इसकी इस तरह की आएगी। एग्री करते हैं, ठीक है। अब स्टैटिक Friction का कॉज क्या था कि जो एक्चुअल कांटेक्ट में पॉइंट आ रहे हैं, ये वाला पॉइंट कांटेक्ट में आ रहा है, एक्चुअल ये पॉइंट आ रहे हैं, इनके बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स आएगा वो स्ट्रांग होगा, तो बॉन्ड स्ट्रांग होंगे, उन्हीं का जो इन सब स्ट्रांग बॉन्ड का जो नेट सम आएगा वो एफ एस मैक्स होगा, और वो स्टैटिक Friction का कॉज होता है, ठीक है ना। कि बॉडी को मोशन में सेट करने के लिए पहले मेरे को सारे सारे बॉन्ड को ब्रेक करना पड़ेगा, अगर एक भी बॉन्ड ब्रेक ना हो पाया तो बॉडी मूव नहीं करेगी। अब मान लीजिए बॉन्ड सारे सारे ब्रेक हो गए, कब हो जाएंगे, जब एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू एफ एस मैक्स से बड़ी हो जाएगी, तो बॉडी के बॉन्ड ब्रेक हो गए, एग्री करते हैं। अब बॉडी मोशन में सेट हो गई, एग्री करते हैं। अब बॉडी जब मोशन में सेट हो गई, अब खुद देखो देखना, देखो देखिए ऐसे अगर आप इस पाम को ऐसे स्ट्रेच करिए ऐसे, तो देखिए ये पोर्शन हल्का सा रेज्ड होता है और ये डिप नीचे होता है। अब देखिए ये ऊपर आएगा और ये नीचे आएगा ऐसे। अब देखिए जब ये पोर्शन, देखो ध्यान दो, जब ये रेज्ड वाला पोर्शन इस डिप वाले पोर्शन के अंदर जाएगा तो देखो देखिए एक इंटरलॉक बन जाएगा, ऐसे रख के देखिए। अब इसको अगर आप आगे की तरफ धक्का देंगे तो ये रेज्ड पोर्शन होगा वो इस वाले पोर्शन को आगे जाने से अपोज करेगा, रोकेगा, हल्का सा अपोज ऑफर करेगा। एग्री करते हैं, क्लियर हुआ ये, ठीक है। बॉडी मूव कर रही है, लेकिन उसमें क्या होगा, जब किसी भी बॉडी का, देखिए यहां पर देखिए, अगर मैं इसको मूव कराता हूं तो जब ये वाला पोर्शन, देखो जरा जरा ध्यान दीजिएगा, जब इसका ये पोर्शन, जब बॉडी हल्का सा आगे गई तो जब ये पोर्शन उठ करके यहां पर आ जाएगा, ऐसा आएगा, तो इसके बाद देखिए ये पोर्शन, इसका सरफेस, ये तो ब्लॉक का, जब ब्लॉक का ये वाला पोर्शन उठ करके आगे आ जाएगा ठीक है, तो आप देखिए ब्लॉक का इस वाले पोर्शन में और सरफेस, जो ये सरफेस है, ये सरफेस का लोअर पोर्शन के बीच में, इस वाले पोर्शन के बीच में एक इंटरलॉक बन गया, एक हल्का सा ये इसके डीप वाले पोर्शन में चला गया, तो एक इंटरलॉक बना, तो ये अप रेज्ड पोर्शन जो होगा वो इसके डीप वाले पोर्शन का अपोज करेगा आगे आने वाले मोशन के लिए। एग्री करते हैं, क्लियर हुआ? इसको बोल देते हैं इंटरलॉकिंग। ठीक है, तो जब बॉडी, तो ड्यू टू इंटरलॉकिंग, इंटरलॉक बन गया, तो अब इस वाले ब्लॉक को ये वाला जो सरफेस होगी, तो उसको और अगर हम ऐसे देखें तो ये, ये जो सरफेस होगी ये वाली, और ये ऐसे पहुंच गया इसमें। ठीक है, तो अब इसको ऊपर जाना है, तो ये उठा हुआ पोर्शन जो है इसके आगे जाने वाले मोशन का अपोज करेगा। एग्री करते हैं, तो उसको ये जो कॉज हो गया, ये कॉज होता है स्टैटिक Friction का। एग्री करते हैं, तो वही लिखा हुआ है कि Friction, सॉरी, ये कॉज होता है काइनेटिक Friction का, मैं गलत बोल गया, ये कॉज इसका होता है काइनेटिक Friction का। स्टैटिक Friction का कॉज होता है इंटरमॉलिक्यूलर या inter atomic force of attraction या bond formation at the points of actual contact. और काइनेटिक Friction का कॉज क्या होता है समझते हैं। Kinetic friction arises due to the interlocking, clear हो गया होगा, arise to the interlocking of irregularities present on the two surfaces in contact. Agree करते हैं? यस। हाँ, अब बच्चों के मन में एक क्वेरी आती है जो मतलब बच्चे मुझसे बाद में पूछते हैं कि सर देखिए नो डाउट कि देखिए जैसे कि मैं मान रहा हूं कि इंटरलॉकिंग बन रही है, लेकिन जब ये पोर्शन इसके अंदर जाएगा तो इनके बीच में एक्चुअल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बढ़ गया, तो इनके बीच में बॉन्ड फॉर्मेशन भी एक्स्ट्रा हो जाएगा। एग्री करते हैं, ठीक है, बॉन्ड फॉर्मेशन भी हो जाएगा। तो बॉन्ड फॉर्मेशन जो है वो काइनेटिक Friction का कॉज क्यों नहीं होता है? बच्चों ध्यान दो, आप इमेजिन करिए कि आप दो फ्रेंड हैं, आप दो लोग हैं, बहुत बहुत फास्ट फ्रेंड हैं, ठीक है। जब दोनों लोग रुके हुए होंगे एक साथ, है ना, एक जगह बैठ करके बात करेंगे तो बॉन्डिंग स्ट्रांग बनेगी। अब मान लीजिए एक इधर जा रहा है और एक इधर जा रहा है, तो दोनों के बीच में हैंडशेक या बॉन्ड फॉर्मेशन, ये आगे जा रहा है, वो उधर जा रहा है, मैं ऐसे जाऊंगा, आगे चला जाऊंगा, क्लियर हुआ? तो प्रॉपर हैंडशेक यानी कि बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा। तो बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए दोनों स-, दोनों कॉन्टेक्ट वाले पॉइंट स्टेबल स्टैटिक होने चाहिए। अगर वो काइनेटिक मूव करेंगे तो इसने तो हाथ आगे बढ़ाया, इसने भी हाथ आगे बढ़ाया, तब तक दोनों, दोनों, तब तक, तब तक दोनों इधर मूव कर गए, तो बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं हो पाया। ये लॉजिक होता है, इसलिए बॉन्ड फॉर्मेशन हो ही नहीं पाता है काइनेटिक कंडीशन में। केवल इंटरलॉकिंग जो होती है उसके थ्रू ही जो अपोज होता है वो काइनेटिक Friction का कॉज होता है। I think शायद आपको ये वाला जो डाउट अगर मन में आ भी रहा होगा तो शायद वो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। नाउ अब इसके बाद में हम इसके जो मैथमेटिकल पोर्शन पे आते हैं, जैसे कि वहां पर भी हम लोग इसके मैथमेटिकल पोर्शन पर आए थे, वैसे यहां पर भी आएंगे, ठीक है। तो बच्चों एक बात तो ये क्लियर की, अब देखते हैं एक नेक्स्ट पॉइंट, एक्सपेरिमेंटल फैक्ट है ये।
एक्सपेरिमेंटली अगर हम देखें तो एक्सपेरिमेंटली हमने ऐसा एक्सपीरियंस किया कि एक्सपेरिमेंटली काइनेटिक Friction फोर्स भी नॉर्मल रिएक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करता है। मैंने प्रोपोर्शनलिटी को रिमूव किया तो यहां से एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट आएगा, ये हो जाएगा mu K, K stands for kinetic, तो coefficient of kinetic friction into N. देखो बच्चे, ये एफ के लिखा है, ये एफ के मैक्स और मिन नहीं लिखा हुआ है। वहां पर देखो फिर से ध्यान दो, एफ एस की वैल्यू कभी भी एफ एस या म्यू एस इंटू एन नहीं आती है। एफ एस की वैल्यू कभी भी म्यू एस इंटू एन नहीं आती है ना। एफ एस इक्वल्स टू होता है, याद करिए, एफ एक्सटर्नल, उसमें भी ये एक्सटर्नल फोर्स का वो कंपोनेंट होता है, ये वो कंपोनेंट होता है जो कॉन्टैक्ट सरफेस के अलोंग आता है। एफ एस मैक्स की जो वैल्यू बेटे होती है वो आती है म्यू एस इंटू एन। तो स्टैटिक Friction की जो वैल्यू है वो ये होती है। जबकि देखो काइनेटिक Friction की बात करेंगे तो काइनेटिक Friction की वैल्यू ही म्यू के इंटू एन होती है। क्लियर हुआ ये? ये बात ध्यान रखिएगा, kinetic friction equal to mu K into N, जबकि static friction equal to F E X T. F S max तो म्यू एस इंटू एन जो वैल्यू आती है वो एफ एस मैक्स की लिमिटिंग Friction की वैल्यू आती है। ठीक है, ठीक है। यहां पर एन बेटे क्या है, नॉर्मल रिएक्शन है, बताने का मतलब नहीं है, ठीक है ना। वेयर म्यू के जो आ गया, म्यू के, तो mu K is a dimensionless, clear है, because newton upon newton cancel कर जाएगा, तो mu K is a unitless as well as dimensionless. तो mu K is a unitless as well as dimensionless constant known as, इसको हम क्या बोलते हैं, वो था कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक Friction, ये हो जाएगा कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक Friction, इसको हम बोलते हैं coefficient of kinetic friction. Agree करते हैं? हाँ, जैसे म्यू एस की वैल्यू भी जनरली एक से कम आई थी, वैसे ही कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक Friction भी जनरली एक से कम होता है, जनरली। फिर देखो देखिए मैं यहां पर ऐड कर रहा हूं जनरली, नॉर्मली ऐसा होता है। हाँ, स्पेशल केस में म्यू के भी वन आ सकता है और वन से बड़ा भी हो सकता है, डिपेंड करेगा। सरफेस अगर एक्सट्रीमली रफ है तो म्यू के की वैल्यू भी एक से बहुत ज्यादा आ जाती है, ज्यादा बहुत ज्यादा अगर इंटरलॉकिंग बनेगी, ठीक है ना, तो म्यू के की वैल्यू एक से बहुत ज्यादा भी हो जाती है, ठीक है। लेकिन हाँ, नॉर्मल अगर हम बात करें तो 99% केसेस में म्यू के और म्यू एस दोनों की वैल्यू एक से कम आती है। एक बच्चे एक्सपेरिमेंटल फैक्ट, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट मैं यहां नोट कर दे रहा हूं, एक एक्सपेरिमेंटल फैक्ट और भी हमने ऑब्जर्व किया था जब मैंने वो, वो, आ, बच्चे वाला एग्जाम्पल लिया था, ठीक है ना। तो एक एक्सपेरिमेंटल फैक्ट और भी होता है, Experimentally it is observed that, ये ऑब्जर्व किया हम लोगों ने कि बॉडी को जस्ट मूव कराने में हमको एफर्ट ज्यादा लगाना पड़ता है, और एक बार जैसे बॉडी मोशन में सेट हो गई तो वो इजीली कम एफर्ट से भी मूव कर जाती है। इसका मतलब क्या हुआ कि बॉडी को जस्ट मूव कराने के लिए जो मेरे को एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, बॉडी को जस्ट मूव कराने के लिए वो एफ एस मैक्स से हल्का सा बड़ा, मतलब मान सकते हैं almost F S max apply करना पड़ेगा। और जब बॉडी मोशन में आ गई तो एफ के मैक्स नहीं होता है, सिंपल एफ के होता है। क्लियर हुआ ये? तो एफ के आएगा। बॉडी को जस्ट मूव कराने में हमको एफर्ट ज्यादा लगाना पड़ता है, एक बार अगर बॉडी इस मोशन में सेट हो गई तो कम एफर्ट से मूव कर जाती है, तो शायद ये क्लियर हो गया होगा। इसका मतलब इसकी वैल्यू इससे प्रैक्टिकली कुछ ज्यादा आती है। ठीक है, ये बेटे क्या होता है, म्यू एस इंटू एन, ये होता है mu K into N, N cancel कर गया। यहां से हमने देखा कि mu S is slightly more than mu K. Coefficient of static friction के value coefficient of kinetic friction के वैल्यू से स्लाइटली हल्का सा मोर ज्यादा आती है। ऐसे मान लीजिए अगर इसी प्रॉब्लम में आपको एक ऐसा कोई डायग्राम दिया गया है, जैसे मान लीजिए हमने जब न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो हमने देखा, जैसे मान लीजिए हमको कुछ ऐसा डायग्राम दिया गया है और यहां पर यह लिखा हुआ है कि mu equal to point five and point four, ठीक है, और एक दूसरा डायग्राम दिया गया है, वहां पर सिंपल बस ऐसे लिखा हुआ है कि सरफेस रफ है और having coefficient of friction mu is point five. अब दोनों से मैं क्या कंक्लूड करूंगा, यहां पर दो अलग-अलग म्यू लिखे हुए हैं, तो भाई जो बड़ा वाला होगा वो म्यू एस होगा। इसका मतलब ये जो वैल्यू आ रही है ये म्यू एस को करस्पॉन्ड कर रही है और ये वाली जो वैल्यू है ये म्यू के को करस्पॉन्ड करेगी। तो जिस जगह फार्मूले में म्यू एस आएगा फिर वहां रखेंगे पॉइंट फाइव और जिस जगह फार्मूले में म्यू के आएगा तो वहां पर रखेंगे पॉइंट फोर। अब अगर न्यूमेरिकल में केवल एक ही म्यू दिया गया है, इसका मतलब म्यू एस और म्यू के में डिफरेंस बहुत कम है, कोई भी उसको इग्नोर कर सकते हैं, मतलब वही म्यू एस भी है और वही म्यू के भी है। तो इस केस में अगर म्यू केवल एक ही दिया गया है तो बेसिकली यही जो है वो म्यू एस भी हो गया और वही क्या हो गया, म्यू के भी हो गया, कितना हो गया, पॉइंट फाइव। तो कुछ बातें आपको ध्यान देनी पड़ेंगी, ठीक है। नाउ इसके बाद बच्चों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी लिखे हुए हैं, ठीक है। इन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी हम समझेंगे और इन दोनों पॉइंट को समझने के लिए मैं एक डायग्राम प्लॉट करता हूं, उस डायग्राम को आप भी प्लॉट करिए और बहुत ईजिली आपको ये समझ में आ जाएगा। जैसे बच्चे समझिए, मैंने क्या करा, मैंने एक रफ सरफेस बनाई। मैं बोल दूं रफ सरफेस, मैं बोल दूं real surface, practical surface, ideal surface अगर होगी तो ऑब्वियस बात है सरफेस कैसी मानी जाती है, फ्रिक्शनलेस। तो एक रफ सरफेस है और मैंने क्या करा, मैंने एक ब्लॉक लिया हैविंग मास एम, ध्यान देना, मैंने एक ब्लॉक लिया जिसका मास क्या है, एम है, ठीक, ऐसे रखा हुआ है ब्लॉक वह। इस बार मैंने इसको ऐसे रखा, ठीक है, ये v1 की स्पीड से राइट साइड में आगे जा रहा था, ठीक है। दूसरा केस में क्या करा मैंने, मैंने इसमें और ताकत लगाई। जब और ताकत लगाऊंगा तो इसकी स्पीड और बढ़ जाएगी, ठीक है। मैं इसको और भी मोशन के अलावा और ज़्यादा फोर्स अप्लाई कर रहा हूं तो इसकी स्पीड कुछ और बढ़ गई, इससे v2 हो गई, ठीक है, बॉडी वही है। और थर्ड केस में मैंने क्या किया, मैंने बॉडी को ऐसे इस तरह से प्लेस कर दिया। पहले क्या था, पहले दो फिगर में देखो, देखिए छोटा वाला जो एरिया है वो कॉन्टेक्ट में आ रहा था, बड़ा वाला एरिया एयर में था। मैंने बॉडी को ऐसे प्लेस करा कि अब इसका जो लार्ज वाला एरिया था कॉन्टेक्ट में आ गया, क्लियर हुआ, और छोटा वाला जो एरिया था वो एयर में रह गया। और सपोज करो कि ये मैं कह रहा हूं v3 की स्पीड से इधर जा रहा है, ये कोलाइड नहीं करेंगे, तीनों अलग अलग केसेस हैं, अलग अलग सिचुएशन दे रखी है। पहले ये केस था, फिर मैंने इस उसी ब्लॉक की स्पीड को बढ़ाया, फिर मैंने उसी ब्लॉक को ऐसे रख करके इधर मूव कराया, तो ये कोलाइड नहीं करने, तीन अलग अलग केस दे रखे हुए हैं, ठीक है। देखो पहली बात तो हम क्या करते हैं, काइनेटिक Friction, सब सबके पास स्पीड है तो काइनेटिक Friction आएगा, स्टैटिक नहीं आएगा। काइनेटिक Friction की डायरेक्शन इसमें रिवर्स आ रही है ऐसे, इसमें भी इधर आएगी, because हमेशा क्या होता है, काइनेटिक Friction तो हमेशा रिलेटिव मोशन का अपोज करता है। बॉडी देखिए राइट जा रही है तो Friction उसके राइट जाने का अपोज करेगा, तो यहां पर क्या आ जाएगा, एफ के। We one है तो एफ के वन, we to है तो इधर की तरफ क्या आ गया, एफ के टू आ गया। अब ये जा रहा था लेफ्ट साइड पे, तो ये कॉन्टेक्ट सरफेस लेफ्ट जाएगी, तो friction force, kinetic friction force जो आएगा वो इसका अपोज करेगा इधर की तरफ, ठीक है। बच्चों ध्यान दो, तीनों केस में अगर मैं एफ के वन की बात करूंगा तो उसकी वैल्यू भी क्या आएगी, म्यू के इंटू एन। क्या आएगी, mu K into N, because F K होता है mu K into N. Mu K coefficient of kinetic friction, जैसे कि म्यू एस की वैल्यू जो थी वो डिपेंड करती थी nature of surfaces in contact. Block तो वही है, अगर ये वुड का ब्लॉक है और ये मान लीजिए रोड है, तो पहले भी कॉन्टेक्ट इन दो फिगर में भी देखिए एरिया इन कॉन्टेक्ट जो आ रहा था वो वुड का और रोड का आ रहा था, और यहां पर भी वुड और रोड का भी आएगा, तो इसका मतलब हर केस में म्यू के की वैल्यू कॉमन चलेगी। और एन की देखो, देखिए अगर आप एफबीडी बनाइए तो एम जी नीचे आएगा, एन ऊपर जाएगा, ना ये ऊपर गया ब्लॉक ना ये नीचे गया, मतलब एन इक्वल टू एम जी है, ठीक है। तो इस केस में इसकी जो वैल्यू बटे आएगी वो आएगी mu K into N is M G. जरा आप एफ के टू निकालिए तो ये भी कितना आएगा, म्यू के, वही म्यू के इंटू एन, और म्यू के म्यू के रहेगा because would और रोड मतलब बेसिकली मटेरियल दोनों जो कॉन्टेक्ट में आ रहे थे वो तीनों फिगर में कॉमन ही आ रहे हैं, तो म्यू के इंटू एन, और यहां पर भी एन की वैल्यू एम जी आएगी। और अगर मैं एफ के इन थ्री की निकालूंगा तो वो भी mu K into N, mu K भी कॉमन चलेगा और एन की वैल्यू भी एम जी आएगी इक्वेशन नंबर थ्री में। एग्री करते हैं?
तो बच्चों देखिए यहाँ से एफ के वन भी म्यू के इंटू एन आया, एन तीनों केस में एम जी है, वही बॉडी है, तो म्यू के भी सबके लिए कॉमन चलेगा, वही सरफेसेस कॉन्टेक्ट में आ रही हैं। हाँ, इसमें दोनों में स्मॉल एरिया इन कॉन्टेक्ट, इसमें लार्ज एरिया इन कॉन्टेक्ट है।
बट लेकिन मैथमेटिकली अगर आप देखेंगे तो F K one, F K two, F K three आपस में कैसे आ गए, इक्वल आ गए, ठीक है, ठीक, क्लियर हुआ ये। और देखो हर एक की speed v one, v two, v three different different है, उसके बावजूद भी एफ के की वैल्यू म्यू के इंटू एन होती है, म्यू के और एन सब में कॉमन चलेगा, ठीक है। तो आप देखिए इस जो हमने भी ये एक्सपेरिमेंट किया उससे हम दो बातें कंक्लूड कर सकते हैं। पहला, coefficient of kinetic friction mu K is independent of the speed of the sliding body. Speed of the sliding body पे डिपेंड नहीं करता है, एग्री करते हैं, क्लियर हो गया है। चाहे स्पीड कम हो चाहे ज्यादा हो, म्यू के दो सरफेसेस इन कॉन्टेक्ट की प्रॉपर्टी है, वो एक बार जो सेट हो गई वो सेट हो गई, चेंज नहीं करेगी। क्लियर हुआ। Second point, as long as the normal reaction is same. देखो यहां पर भी अगर आप एफबीडी बनाइए तो यहां किसी में देख लीजिए, यहां पर एक mg की वैल्यू आ रही है वर्टिकल डाउनवर्ड, नॉर्मल रिएक्शन देखिए इस बार बैक टू फ्रंट सरफेस के नॉर्मल ऐसा आएगा तो n equal to M G आ गया। यहां भी बनाएंगे तो n equal to M G आएगा। यहां पर भी देखो, देखिए n equal to M G तो आएगा because mg लग गया वर्टिकल डाउनवर्ड, कॉन्टेक्ट सरफेस ये है तो बैक टू फ्रंट सरफेस के नॉर्मल, ये नॉर्मल रिएक्शन आ गया। बॉडी ना तो वर्टिकल अप जा रही है ना वर्टिकल डाउन जा रही है, मतलब वर्टिकल डायरेक्शन पे इक्विलिब्रियम पे है, तो n equal to M G इन तीन इन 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 थ्री केसेस सब में कॉमन आ गया। तो as long as normal reaction is same, the kinetic friction is independent of the area in contact. चाहे छोटा एरिया कॉन्टैक्ट में हो चाहे बड़ा एरिया कॉन्टैक्ट में हो, मैथमेटिकली एफ के की वैल्यू कैसी आ रही है, सेम। बच्चों ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं, मैथमेटिकली, मैथमेटिकली एफ के सेम होगा। हाँ थ्योरेटिकली देखो भाई, अगर लार्ज एरिया होगा, बड़ा एरिया आएगा तो ज्यादा बनेंगे इंटरलॉक, छोटा अगर एरिया इन कॉन्टेक्ट होगा तो इंटरलॉकिंग कम बनेगी। लेकिन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पे मैं क्या बोल रहा हूं, हम लोग भी ट्वेल्थ लेवल पे हैं, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पे ये एज्यूम किया जाता है, मैथमेटिकली ये मान लिया जाता है, मैथ और आपको प्रॉब्लम मैथमेटिकली आएगी तो मैथमेटिकली एरिया इन कॉन्टेक्ट पे डिपेंड नहीं करता है। एग्री करते हैं। बाकी एग्जामिनर जब प्रॉब्लम देगा तो आपको ऑटोमेटिक आइडिया आ जाएगा कि एग्जामिनर ने किस कॉन्टेक्स्ट में पूछा हुआ है, मैथमेटिकल कॉन्टेक्स्ट में या थ्योरेटिकल कॉन्टेक्स्ट में। अगर थ्योरेटिकल कॉन्टेक्स्ट में पूछेगा तो आप बोलेंगे भाई इंटरलॉकिंग बढ़ रही है, एरिया का ज्यादा हो जाएगा, तो मोर इंटरलॉकिंग तो more value of kinetic friction mu K. लेकिन मैथमेटिकली जो म्यू के होता है, क्लियर हुआ, वो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट और स्पीड ऑफ स्लाइडिंग बॉडी पे डिपेंड नहीं करता है। ये मैंने काइनेटिक Friction से रिलेटेड थ्योरी को फिनिश किया। अब बच्चों कुछ एग्जांपल्स ले लें, जितना हमने भी Friction में डिस्कस किया हुआ है, हमने डिस्कस किया है concept of kinetic friction, concept of static friction. तो ये दो हमने कंसेप्ट पर बेस्ड पहले कुछ एग्जांपल्स लेंगे जो एलिमेंट्री एग्जांपल्स हैं, then हम पढ़ेंगे आगे थ्योरी का जो रिमेनिंग पार्ट होगा, angle of repose, angle of friction, और
आ, कुछ और भी इंपॉर्टेंट ग्राफ बनाएंगे, कुछ और भी इंपॉर्टेंट थ्योरी करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग कुछ एडवांस लेवल की प्रॉब्लम भी देखेंगे। सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पे। फर्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल एलिमेंट्री क्वेश्चन है, इससे इजी क्वेश्चन नहीं बन सकता, बिलीव करिए Friction में। Find the magnitude and nature. Nature means nature of the frictional force, मतलब मींस वो नेचर स्टैटिक है या काइनेटिक है। देखिए बॉडी ब्लॉक है, रोल नहीं कर सकती है, तो मैंने बोला अभी हम लोग रोलिंग Friction को डिस्कस नहीं करेंगे। <clears throat> तो find the magnitude and nature of the frictional force acting between the block and the floor shown in figure. ठीक है, when number one F is 10 newton, F is 50 newton second and third is F is 100 newton and mu S is 0.5 and mu K is 0.4। अगर सिंपल लिखा होता mu equals to 0.5 and 0.4, तो जो, जो बड़ी वैल्यू होता वो म्यू एस होता, छोटी वैल्यू वाला होता वो म्यू के होता। हालांकि यहां पर ये क्लियर कट मेंशन कर दिया गया है। ठीक है, अब देखो मैं आपको जो फ्रॉम the first example जो मैं बातें बोलूंगा वही पॉइंट्स, चाहे वो किसी भी लेवल की प्रॉब्लम क्यों ना हो, Friction चैप्टर से मैं वही पॉइंट बोलता रहूंगा आपके सामने। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल पहले हम इसका फर्स्ट पार्ट सॉल्व करेंगे। या भी फर्स्ट पार्ट सॉल्व करने से पहले जो एक जो एलिमेंट्री जो हमारा जो पहले जो प्रॉब्लम सॉल्विंग हमारी जो अप्रोच होगी, पहले मैं उसकी बात करता हूं। देखिए आपको ये हॉरिजॉन्टल सरफेस गिवन है, प्लॉट किया और इसके कांटेक्ट में ये ब्लॉक आ रहा था। तो सबसे पहला हमारा काम क्या हो गया कि to plot the free body diagram of the body. तो इस बॉडी से डायरेक्टली अटैच ये सरफेस भी है, इस बॉडी से डायरेक्टली अटैच ये फोर्स F भी आ रहा है। नाउ अब हम ड्रॉ करेंगे इस पे all forces order wise. First force क्या बच्चे आएगा, mg। mg act always vertical downward, agree करते हैं, ठीक है ना। और इस प्रॉब्लम में जो ब्लॉक है, इस ब्लॉक का मास यहां पर मेंशन्ड है, वो गिवन मैं लिखना भूल गया, 10 किलोग्राम, ये आप नोट करेंगे, 10 केजी का ये ब्लॉक है, ठीक है। तो पहले तो फोर्स आ गया mg 10g, next force normal reaction आएगा, यस ये नॉर्मल रिएक्शन N आ गया। इसके बाद में next force spring force, sorry tension force, spring force, then pseudo force, कुछ भी नहीं आएंगे because solve करने वाला ऑब्जर्वर ऑब्जर्विंग ग्राउंड ही एज्यूम किया जाएगा, ठीक है। नाउ इसके बाद फिर नेक्स्ट फोर्स आएगा फोर्स ऑफ Friction, और एक फोर्स तो F तो अप्लाई हो ही रहा है, ऑब्वियसली बात है। Force of friction, force of friction के डायरेक्शन को निकालने के लिए आप ये इमेजिन करिए कि सरफेस स्मूथ है। कैसी है? सरफेस स्मूथ है। अब अगर सरफेस स्मूथ है, सरफेस फ्रिक्शनलेस है, तो बताइए इन तीनों फोर्स के, इसके और इसके तो ना तो नीचे गया ना ये ऊपर गया, बैलेंस कर गया। ये फोर्स F आ रहा है। सरफेस अगर फ्रिक्शनलेस होगी तो बॉडी राइट की तरफ जाएगी, राइट की तरफ जाएगी तो Friction फोर्स हमेशा उस मोशन का अपोज करता है। तो ब्लॉक जाना चाह रहा है, राइट साइड जाना चाह रहा है, तो Friction फोर्स जो होगा वो सरफेस से एक्ट करेगा। Friction फोर्स कॉन्टेक्ट सरफेस का वो कंपोनेंट होता है जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आता है। मैंने इसको लिखा स्मॉल एफ। हाँ, मैं भी ये नहीं लिख पाऊंगा ये एफ एस है या एफ के है, उसके लिए मुझे चेक करना पड़ेगा कि एफ एक्सटर्नल और F S max limiting friction में रिलेशन क्या आ रहा है।
ठीक है, सबसे पहले तो हम एक काम करते हैं, सबसे पहले यहां पर हम एफ एस मैक्स निकाल लें। F S max limiting friction बेटे होता है म्यू एस इंटू एन। मैंने बोला था, याद करिए आप लोगों से, कि जब हम Friction पढ़ेंगे तो वहां पर हम लोगों को Friction चैप्टर में हम लोगों को नॉर्मल रिएक्शन की नीड आएगी। अब ब्लॉक बेटे ना तो ऊपर जाएगा ना तो एक्सपेक्टेड डायरेक्शन ऑफ मोशन जो उसकी होगी वो हॉरिजॉन्टल टुवर्ड्स राइट होगी। तो एक बात तो क्लियर है कि N should be equal to M G means ten G, ये तो होगा होगा। तो एन अगर एम जी के बराबर है, यहां इस केस में एन हमेशा नहीं आएगा एम जी के बराबर, यहां पर आ रहा है। तो देखो देखिए म्यू एस कितना है 0.5, यस, इंटू एन, एन हो गया 10 into G is also 10। तो यहां पर हमारे पास में देखिए सॉल्व करा तो ये आ गया 50 न्यूटन। तो हमने देखा कि जो एफ एस मैक्स है, जो लिमिटिंग Friction है, यस, उसकी वैल्यू हमारे पास में 50 न्यूटन आ रही है। क्लियर कर लिया हम लोगों ने, ठीक है। अब सवाल पैदा होता है कि एफ एक्सटर्नल क्या होगा। एफ एक्सटर्नल, बच्चों देखो ध्यान देना मैं क्या बोलने वाला हूं। मैंने बोला न्यूमेरिकल सॉल्व करने में हमको चीजें और भी क्लियर होती हैं। एफ एक्सटर्नल से आपको यह कंफ्यूज नहीं करना है कि वो एक्सटर्नल फोर्स है। Friction चैप्टर में F external, F E X T, चाहे इंटरनल फोर्स हो या एक्सटर्नल फोर्स हो, कोई भी फोर्स हो सकता है। ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं बस, लेकिन वो फोर्स एफ ई एक्स टी कहलाएगा। अपने नोट्स में जहां पर लिखा था हमने, नोट्स में थियरी में जहां पर एफ ई एक्स टी लिखा हुआ है, वो फोर्स एफ एक्सटर्नल होगा, वो फोर्स एफ ई एक्स टी होगा जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आएंगे, जो कॉन्टेक्ट सरफेस के कहां पर आएंगे, अलोंग आएंगे, ठीक है। हाँ, पहली बात तो ये बताइए, क्या हमें किसी भी फोर्स को रिजॉल्व करना पड़ेगा कंपोनेंट्स में? बिल्कुल नहीं करना पड़ेगा। क्यों? Because expected direction of motion horizontal है टुवर्ड्स राइट साइड। तो जो फोर्सेस मोशन एक्सपेक्टेड मोशन के अलोंग आएंगे, जो उसके नॉर्मल आएंगे, उनको रिजॉल्व नहीं करेंगे। देखिए एफ और कैपिटल एफ और स्मॉल एफ ये along the line of motion है, एन और एम जी ये उसके नॉर्मल आ गए, तो रिजॉल्व नहीं करेंगे, ब्रेक नहीं करेंगे कंपोनेंट्स में। क्लियर हुआ? अब देखिए, अब कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग Friction को छोड़ करके, ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं, एक्सक्लूडिंग Friction, Friction फोर्स को छोड़ करके आप देखिए कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग कौन सा फोर्स आ रहा है या कौन कौन से फोर्स आ रहे हैं। तो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग Friction को छोड़कर केवल एक ही फोर्स आ रहा है, तो ये हो गया एफ एक्सटर्नल। इस बार वाकई में जो एक्सटर्नली बाहर से अप्लाई किया गया था वही हो गया एक्सटर्नल फोर्स। लेकिन जरूरी नहीं है, ये इंटरनल फोर्स भी हो सकता है, ये एक्सटर्नल फोर्स भी हो सकता है। Friction को छोड़ करके कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग जो जो फोर्सेस आएंगे वो सारे सारे एफ ई एक्स टी में होंगे। तो एफ ई एक्स टी क्या होगा? उन Friction को छोड़ करके कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आने वाले सारे सारे फोर्सेस का वेक्टर सम हो जाएगा एफ ई एक्स टी। क्लियर है ये? यस। अब हमने इतना तो पहले अपना प्रिपेयर कर लिया। नाउ अब हम फर्स्ट पार्ट पे आते हैं। In first part F equals to बेटे कितना आ गया? 10 न्यूटन, ठीक है। अब फर्स्ट पार्ट की बात करें तो एफ ई एक्स टी, ये देखिए एफ है, F कितना पाया गया, 10 न्यूटन, जो कि लेस देन और equal to F S max. बोलो भाई एफ एस मैक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, 50 न्यूटन आ रही है। 50 न्यूटन तक ये सरफेस इस ब्लॉक को रोक सकती है। मैंने कितना अप्लाई किया, 10 न्यूटन, तो क्या ब्लॉक मूव करेगा, नहीं करेगा? Because देखिए अगर हमने पढ़ चुके थे कंसेप्ट कि अगर एफ ई एक्स टी की वैल्यू लेस देन और equal to F S max होता है तो उस केस में फोर्स ऑफ Friction स्टैटिक आता है, ठीक है। तो यहां पर भी देखो वही हो रहा है। सिंस क्या लिखा हम लोगों ने कि सिंस ये अगर ऐसा है, ठीक है, सो हम एक बात कह सकते हैं कि फोर्स ऑफ Friction का जो नेचर था वो तो स्टैटिक आ गया। और बच्चे एफ एस की वैल्यू कभी भी एफ एस मैक्स नहीं होती है, एफ एस की वैल्यू तो एफ ई एक्स टी होती है। तुम्हारा आंसर आ गया Friction फोर्स का नेचर एफ एस, और in this case F E X T is 10 newton. तो हमारा पहले पार्ट का तो आंसर आ गया कि friction force static and having value 10 newton, this is the answer of first part. Agree करते हैं। Now second part पे आएंगे। अब हम सेकंड पार्ट देखते हैं, सेकंड पार्ट, ठीक है। सेकंड पार्ट बोल रहा है वही सेम चीज कि F E X T second part में एफ फिफ्टी न्यूटन है। देखिए यहां पर अब सेकंड पार्ट की पहले मैं बात करूंगा तो सेकंड पार्ट में F E X T basically F जो भी है वही भाई वही बन रहा है एफ ई एक्स टी। तो सेकंड पार्ट की अगर मैं बात करूंगा तो सेकंड पार्ट में एफ हमें गिवन है 50 न्यूटन, ठीक है, और यही बेसिकली क्या बन रहा है, एफ ई एक्स टी बन रहा है। ये हम पहले ही चेक कर चुके हैं कि इस केस में F E X T F है, ठीक है ना। तो फिर देखिए यहां पर वही इनइक्वलिटी होल्ड कर रही है, ये वाली एफ ई एक्स टी जो कि कितना पाया गया 50 न्यूटन, ये लेस तो नहीं है, बस इक्वल आ रहा है, लेस देन और लेस देन और equal to F X max में हो जाएगा। अगर इस बार एफ एस मैक्स के इक्वल कर गया तो अभी भी बॉडी मूव नहीं करेगी। हाँ, इस केस में बॉडी अपनी इंपेंडिंग स्टेट पे है, जस्ट मूव करने वाली है, जस्ट रुकी हुई है, एक ही बात है, जस्ट मूव करने वाली, बट अभी भी मूव नहीं कर रही है। क्लियर हुआ? अगर ऐसा है तो, अगर ऐसा है तो याद करिए हम पहले कर चुके थे, तो उस केस में फोर्स ऑफ Friction स्टैटिक आता है, स्टैटिक की वैल्यू एफ एक्सटर्नल के इक्वल आती है और in this case F external is 50 newton. तुम्हारा आंसर आ गया कि in second case nature of friction force is static and having value 50 newton and having value 50 newton. ये हमारे सेकंड पार्ट का आंसर आ गया। I think शायद आपको क्लियर हो गया होगा सेकंड पार्ट, ठीक है, ठीक है। तो ये हमने फर्स्ट पार्ट फिनिश किया, सेकंड पार्ट फिनिश किया। नाउ अब हम थर्ड पार्ट पे आते हैं, ठीक है। ये दो मैंने रब कर दिए, ठीक है। अब हम इसके थर्ड पार्ट पर आएंगे।
देखते हैं इसका थर्ड पार्ट कैसे करना है। करना वही है, हम लोगों को पहले देखना पड़ेगा कि भाई इस बार में हमको F कितना गिवन है, 100 न्यूटन, और यही जो F था वही इस बार बन रहा है F E X T, because F E X T से हमें कंफ्यूज नहीं होना है कि ये एक्सटर्नल फोर्स है। F E X T internal external सारे सारे फोर्सेस में वो फोर्स कहलाएगा जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आएगा, अदर देन Friction, Friction को छोड़ करके, ठीक है। अब यहां पर अगर आप देखें तो since F E X T, F external, ये कितना हो गया, 100 न्यूटन हो गया, ये बड़ा हो गया एफ एस मैक्स से, लिमिटिंग वैल्यू से, because F S max की वैल्यू हमारे पास में 50 न्यूटन केवल आ रही है, तो ये बड़ा हो गया, तो अब की बार बॉडी मूव कर जाएगी। अगर ऐसा है तो हम क्या बोलेंगे, so in this case force of friction becomes क्या बोलोगे, काइनेटिक एफ के। और एफ के की वैल्यू क्या होती है, वो नहीं होती है एफ ई एक्स टी बराबर, F K is always equals to mu K into N. Mu K is given as 0.4 और एन हम निकाल चुके हैं 10 G, G is also 10। तो यहां से देखिए हमारे पास में nature of friction force is kinetic and having value, sorry कितनी आ रही है, 50 नहीं आ रही, कितनी आ रही है, 40 आ रही है। अब चेक करिए 0.4 इंटू टेन इंटू टेन, तो ये आपका आ गया 40 newton. This is the answer of third part. ये हमारा थर्ड पार्ट का आंसर हो गया। अब बच्चों अपने सेकंड वाले क्वेश्चन पे आते हैं। सेकंड क्वेश्चन पहले वाले क्वेश्चन से कंसर्निंग है और ये थियरी को भी इंप्रूव करेगा अपनी। इन द प्रीवियस प्रॉब्लम, जो प्रॉब्लम हमने की हुई है, in the previous problem find the magnitude of the contact force. देखो भाई यहां पर एक नया टर्म यूज किया गया, कॉन्टैक्ट फोर्स। एग्री करते हैं। On the block by the floor in each case, in case 1, in case 2, in case 3, हमको हर एक केस में कॉन्टैक्ट फोर्स की बात करनी है, ठीक है, एग्री करते हैं। अब जरा हम इसकी थ्योरी को और भी क्लियर करेंगे। कॉन्टैक्ट फोर्स, देखो भाई हमने सबसे पहले बनाया एफबीडी, बने रखा हुआ है पहले से ही कि भाई एफबीडी में यही बन रहा था एफबीडी, ठीक है ना। अब देखो देखिए इसमें एमजी, एमजी कॉन्टैक्ट फोर्स नहीं है, टेंशन कॉन्टैक्ट फोर्स नहीं है, टेंशन तो स्प्रिंग से आता है, स्प्रिंग से स्प्रिंग फोर्स आता है। कॉन्टैक्ट फोर्स बेटे दो होते हैं, एक होता है नॉर्मल रिएक्शन, और अगर कॉन्टैक्ट रफ है तो फिर apart from normal reaction friction also act on the body. तो कॉन्टैक्ट फोर्स बेसिकली दो होते हैं, कौन कौन से, नॉर्मल रिएक्शन और Friction. तो अब ध्यान दो बच्चे, देखो मैं अगर इस वाले ब्लॉक में केवल हम कॉन्टैक्ट फोर्स को ड्रॉ करें, ध्यान देना आप भी ड्रॉ करेंगे साथ साथ, ये जो मैंने ब्लॉक बनाया इस बार हम केवल क्या कर रहे हैं कि जितने भी कॉन्टैक्ट फोर्सेस आ रहे हैं केवल मैं उनको ही प्लॉट कर रहा हूं। तो first contact force normal reaction जो हमेशा एग्जिस्ट करेगा, अगर बॉडी रिजिड सरफेस के कांटेक्ट में आ रही है, Friction फोर्स तब एग्जिस्ट करेगा जब सरफेस फ्रिक्शनलेस होगी, स्मूथ होगी। एग्री करते हैं। तो देखो, देखिए हमारा Friction फोर्स समटाइम्स कभी कभी एफ एस आया, कभी एफ के आया, वो कोई बात नहीं है, ठीक है ना, बट Friction फोर्स आया। अब इन दोनों जो कॉन्टेक्ट फोर्सेस का जो रिजल्टेंट होता है, भाई फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है तो नेचुरल सी बात है उसका रिजल्टेंट निकालेंगे तो वेक्टर सम करेंगे, और दो वेक्टर का वेक्टर सम निकालने के लिए हम लॉ ऑफ पैरेललोग्राम यूज करते हैं, ठीक है। तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वो उस पैरेललोग्राम की याद करिए उस डायगोनल से दिए पास करता है जो उन दोनों फोर्सेस के दोनों वेक्टर के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास करते हैं। इसको बोलते हैं रिएक्शन are. ये जो आर होता है, यस, इसी को बोलते हैं रिएक्शन। एन बेटे होता है नॉर्मल रिएक्शन, are क्या हो गया रिएक्शन, रिएक्शन फोर्स, और इसी को बोलते हैं रिजल्टेंट कॉन्टैक्ट फोर्स, या सिंपल बोल देते हैं contact force, resultant contact force, या सिंपली इसको बोल दिया जाता है contact force, contact force. Agree करते हैं। तो हम यहां से यह भी कह सकते हैं कि नॉर्मल रिएक्शन क्या है, ध्यान दो, नॉर्मल रिएक्शन क्या है। नॉर्मल रिएक्शन, रिएक्शन या रिजल्टेंट कॉन्टैक्ट फोर्स का वो कंपोनेंट है जो कॉन्टैक्ट सरफेस के परपेंडिकुलर आ रहा है। Friction क्या है? Friction रिएक्शन यानी कि नेट रिजल्टेंट कॉन्टैक्ट फोर्स का वो कंपोनेंट हो जो सरफेस के अलोंग आता है। Friction की एक और डेफिनेशन बन गई हमारे पास में, क्लियर है ये? तो मेरे को ये आर निकालना है, तो अगर मैं यहां, हमको पता है ये नॉर्मल है और ये इनके बीच का जो एंगल बनेगा वो 90 डिग्री बनेगा, तो अगर हम लॉ ऑफ पैरेललोग्राम को अप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, आर स्क्वायर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, A square plus B square plus two A B cos of theta, और थीटा हमेशा 90 डिग्री आएगा because friction surface के अलोंग चलेगा और नॉर्मल रिएक्शन कॉन्टेक्ट सरफेस के परपेंडिकुलर आएगा, तो ऑब्वियस सी बात है हमेशा एफ और एन के बीच का एंगल 90 बनेगा। And we know cos 90 equal to 0, तो reaction is always equals to क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट ऑफ क्या आ जाएगा, N square plus F square. हाँ, अगर सरफेस फ्रिक्शनलेस है तो एफ जीरो हो जाएगा, तो उस केस में आर और एन सेम हो जाते हैं, इसलिए कुछ कुछ बुक में यहां पर आर लिख दिया जाता है, जो टेक्निकली रॉन्ग है। वो आर और एन इक्वल केवल तभी आ पाएंगे जब सरफेस कैसी होगी, स्मूथ होगी, फ्रिक्शनलेस होगी। ये सब थ्योरी वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अब बच्चे हम लोग अपने पहले पार्ट पे आते हैं। फर्स्ट पार्ट में देखिए हमको आर निकालना है। इन ईच केस एन की अगर मैं बात करूंगा तो एन तो ऑलवेज आएगा टेन जी, मीन्स ये तो हो गया ऑलवेज 100 न्यूटन, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। तो एन की जो वैल्यू थी वो तो आ गई 100 आ गई, तो एन स्क्वायर ये तो आपका आ गया 100 का square plus in first case the force of friction is 10 newton, तो 10 का स्क्वायर क्लियर हुआ ये? ठीक है, आप चेक करिए। तो यहां से अगर आप नोटिस करेंगे तो ये रिजल्टेंट रिएक्शन जो आपकी आ रही है, ठीक है, कितनी आ जाएगी ये? 10 टाइम्स रूट ऑफ 101 न्यूटन। चेक कर लीजिए भाई, इसको लिखूंगा 10 इंटू टेन, हंड्रेड का स्क्वायर, 10 स्क्वायर कॉमन निकाला, 10 आ गया, 100 प्लस 1 101, तो ये आपका आ गया reaction in first case resultant contact force. अब बच्चे अगर मैं सेकंड केस की बात करूंगा तो सेकंड केस में कॉन्टैक्ट फोर्स की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, एन स्क्वायर, एन तो हर केस में 100 ही चलेगा, plus friction force in second case is 50, agree करते हैं, ठीक है ना। तो देखो देखिए यहां से जो आर आ गया कितना आ गया, 50 टाइम्स, यस क्लियर हुआ ये, चेक करिए पहले, root five, fifty times root five newton, ये हमारे पास में रिएक्शन आर की वैल्यू आ गई in second case. Now come to the third case, in third case R equals to formula वही चलेगा, root of N square plus F square, this is square root of N is 100 का square plus F in this case 40 का स्क्वायर। एग्री करते हैं, चेक करिए, ठीक है। तो आ, यहां से जब मैं आर को निकालूंगा तो यहां से क्या आ जाएगा, ये 10 टाइम्स रूट ऑफ, इसको लिखूंगा ये 100 आ जाएगा और ये हो जाएगा 16, तो 116। यहां से मैंने क्या किया, ठीक है, तो ये हमारे पास में फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया, ये हमारे पास सेकंड पार्ट का आंसर हो गया, यस, और ये बच्चे हमारे पास में थर्ड पार्ट का आंसर आ गया। यहां से मैंने 10 दोनों से कॉमन निकाला तो ये हो जाएगा 16 और ये हो जाएगा 100, तो 116 आ गया। तो हमारे पास में थर्ड केस को हमने देखा और ये सीखा कि कॉन्टैक्ट फोर्स बेसिकली जो होता है वो क्या होता है, और रिएक्शन आर होता है contact force, normal reaction, reaction R का वो कंपोनेंट है जो कॉन्टैक्ट सरफेस के परपेंडिकुलर आता है, इसलिए नाम होता है normal reaction, normal component of the reaction. और हम Friction को बोल सकते हैं tangential reaction, tangential component of the reaction. जो मैं बातें बोल रहा हूं ये आपका थ्योरी को भी इंप्रूव करेगा, बात ध्यान रखिएगा। अब बच्चों थर्ड प्रॉब्लम देखता हूं मैं, थर्ड क्वेश्चन पे आता हूं। A block of mass m is kept on horizontal table. Simple बोला गया कि block is kept on, kept रखा हुआ है, kept on a horizontal table. Horizontal table पे हमने ब्लॉक को सिंपल रख दिया। If the static friction coefficient is mu, means mu s आपको म्यू गिवन है, what is the friction force acting on the block. आपको बताना है कि Friction फोर्स की वैल्यू कितनी होगी, क्या होगा वो, ठीक है। तो हमने डायग्राम प्लॉट किया कि देखो भाई क्या है, a block of mass m capital M is kept on a horizontal table. ये हॉरिजॉन्टल टेबल पे रखा हुआ है, कुछ टेबल ऐसे बनी होगी, तो ये एक हॉरिजॉन्टल टेबल पे प्लेस किया गया है इस ब्लॉक को, ठीक है। <clears throat> ठीक, block having mass m and the coefficient of static friction because is given as mu, ये आपको म्यू गिवन है। ठीक है, आपको बताना है कि Friction फोर्स कितना एक्ट करेगा। हमको पता है कि भाई अभी साफ साफ उसने पहले मेंशन ही कर दिया कि केप्ट है, मतलब केप्ट एट रेस्ट है, इसका मतलब कंफर्म हो गया कि ब्लॉक अगर रेस्ट पे प्लेस्ड है तो रेस्ट पे, अगर रेस्ट पे ब्लॉक है तो since block is placed at rest this implies, clear हुआ, फोर्स ऑफ Friction, तो बेटे हमेशा एफ एस आएगा और स्टैटिक की वैल्यू एफ ई एक्स टी के बराबर होती है। मैंने कई बार बोला हुआ है, मैं बोलता रहूंगा कि एफ ई एक्स टी से कंफ्यूज नहीं करना है कि ये एक्सटर्नल फोर्स है, ऐसा नहीं है। F E X T, F external agree करते हैं, वो फोर्स होता है एफ एक्सटर्नल, एक्सटर्नल फोर्स का <clears throat> वो वाला कोई सारे सारे फोर्सेस का, वो जितने भी फोर्स होंगे वो सारे सारे फोर्स कहलाए एफ ई एक्स टी के अंदर आ जाएंगे जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग आते हैं। ठीक है, अब बच्चों तो ध्यान दो, अगर मैं इसका एफ बी डी यहीं पर प्लॉट कर दूं तो इस पर पहला फोर्स तो बेटे आएगा एम जी, मैंने प्लॉट किया, दूसरा फोर्स आएगा नॉर्मल रिएक्शन, ये आ गया। थर्ड फोर्स देखिए टेंशन नहीं आएगा, नेक्स्ट फोर्स स्प्रिंग फोर्स नहीं आएगा, नेक्स्ट फोर्स सूडो फोर्स भी नहीं आएगा, next force force of friction. Next force बेटे क्या आएगा, फोर्स ऑफ Friction. पहली बात तो आएगा तो एफ एस आएगा, कितना आएगा एफ एस, और एफ एस की वैल्यू इक्वल करती है एफ ई एक्स टी के। तो पहले आप ये बताइए कि Friction फोर्स भाई एफ एस है तो एफ एस की, एफ एस की तो रेंज होती है और एफ एस की वैल्यू तो जीरो से लेकर के F S max mu S into N तक वेरी करती है। तो एफ एस जीरो भी आ सकता है, एफ एस की value mu S into N भी आ सकती है और जीरो और mu S into N F S max के बीच में भी आ सकती है। तो अगर आप चेक करिए, पहले देखिए कि Friction को छोड़ करके, मैंने Friction बनाया भी नहीं, मैंने Friction को छोड़ करके बाकी सारे सारे फोर्स बना दिए। अब देखिए एफ ई एक्स टी क्या होगा, उन सारे सारे फोर्सेस में वो फोर्स काउंट किया जाएगा, क्लियर हुआ, जो कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग होगा। उसके पहले हमको एक बात करनी पड़ेगी जो हम लोग स्टार्टिंग से करते चले जाते हैं कि क्या हमें किसी भी फोर्स को रिजॉल्व करना पड़ेगा कंपोनेंट्स में, क्या हमें किसी भी फोर्स को रिजॉल्व करना पड़ेगा कंपोनेंट्स में? तुम्हारा आंसर आएगा नहीं करना पड़ेगा। क्यों नहीं करना पड़ेगा? Because देखो सारे सारे फोर्सेस एन और एम जी अगर आप चेक करें तो एक्सपेक्टेड डायरेक्शन ऑफ मोशन क्या है, कभी ऐसा नहीं हो पाएगा ब्लॉक हवा में ऊपर चला जाए, इंक्लाइन चला जाए। अगर मूव करेगा तो हॉरिजॉन्टली मूव करेगा, तो जो फोर्सेस हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन पे होंगे कोई भी नहीं है, और जो उसके परपेंडिकुलर वर्टिकल पे होंगे उनको रिजॉल्व नहीं करेंगे। तो इस बार हमें किसी भी फोर्स को रिजॉल्व नहीं करना है। अब देखिए कॉन्टेक्ट सरफेस के अलोंग, इस केस में, in this case contact surface के अलोंग कौन सा फोर्स आ रहा है, तो लिखेंगे इन दिस प्रॉब्लम। अब चेक करिए, In this problem there is no force acting on the block along the contact surface, तो in this problem F E X T equal to zero. F E X T है ही नहीं, कोई ऐसा फोर्स ही नहीं है जो बॉडी को कॉन्टैक्ट सरफेस के अलोंग मूव कराने की ट्राई करेगा। क्लियर हुआ ये? सो क्लियर है, और रुका हुआ है तो so F equal to F S, और एफ एस की वैल्यू होती है equal to F E X T, और एफ ई एक्स टी बेटे कितना आ गया, जीरो आ गया। यस, तो हमारा आंसर आ गया कि in this case the force of friction is static and, and its value is zero. Clear हुआ ये? अब बच्चों फोर्थ क्वेश्चन पे मैं आऊंगा। <clears throat> What is the maximum value of the force F? What is the maximum value of the force F? आपको F की वो मैक्स वैल्यू निकालनी है such that the block in the arrangement does not move, does not move. पहले समझे, मैंने बोला पहले पहले क्वेश्चन को फील किया जाता है। मैं अगर F को इंक्रीज करूंगा, मैं F की वैल्यू को अगर कंटिन्यूअसली बढ़ाऊंगा, F को मैंने बढ़ाया और बढ़ाया और बढ़ाया और बढ़ाया, ब्लॉक मूव नहीं किया, नहीं किया, और बढ़ाया, ब्लॉक मूव नहीं किया, F को बढ़ाते बढ़ाते प्रॉब्लम के हिसाब से एक ऐसी वैल्यू बढ़ते बढ़ते मैक्स आएगी जहां तक तो ब्लॉक मूव नहीं करेगा, स्लिप नहीं करेगा। लेकिन अगर मैंने F की वैल्यू को उस मैक्स वैल्यू से हल्का सा और बढ़ा दिया तो ब्लॉक स्लिप कर जाएगा, Friction फोर्स काइनेटिक आ जाएगा। बात समझ में आई मैंने क्या बोल दिया? हमने फोर्स को बढ़ाया, ब्लॉक मूव नहीं किया, और बढ़ाया, ब्लॉक मूव नहीं किया, और बढ़ाया, ब्लॉक मूव नहीं किया, बढ़ाते बढ़ाते बढ़ते बढ़ते इस F की एक मैक्स वैल्यू आएगी जहां तक तो बॉडी बस जस्ट मूव करने वाली है, जस्ट मूव करने वाली है, जस्ट रुकी हुई है। अगर मैंने फोर्स की वैल्यू को उस मैक्स वैल्यू से भी हल्का सा इंक्रीज कर दिया तो ब्लॉक इंस्टेंटेनियसली तुरंत क्या करेगा, मूव कर जाएगा। क्लियर हुआ ये? तो हमको उस मैक्स वैल्यू को निकालना है जहां तक बॉडी रुकी रहेगी बच्चों। इसका मतलब इस मैक्सिमम वैल्यू ऑफ फोर्स पे इन दोनों के बीच में, ब्लॉक और सरफेस के बीच में ऑपरेट होने वाला स्टैटिक Friction रुका तो रहेगा ना, तो फोर्स तो स्टैटिक ही आएगा। तो स्टैटिक Friction अपनी मैक्स वैल्यू पर होगा, एफ एस मैक्स पे होगा, because F S max जब Friction लग जाता है तो अगर मैंने अप्लाइड फोर्स उससे हल्का सा बढ़ा दिया तो अब Friction बोलता नहीं यार मैं नहीं रोक पाऊंगा, अब तुम आगे मूव कर जाओ। एग्री करते तो एक बात तो क्लियर हो गई कि अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम क्लियर हुआ। इस पहली बात तो देखो भाई, सबसे पहली बात तो लिखेंगे according to the problem, according to the question, according to the problem at F equal to F max, जब ये अप्लाइड फोर्स मैक्स होगा at F equal to X, F equal to F max, clear हुआ ये, we have Small f equal to F S and F S max, yes, वो जस्ट अपनी इंपेंडिंग स्टेट पे होगा, एग्री करते हैं, ठीक है। चलिए अब मैं क्या करता हूं, मैं प्लॉट करता हूं free body diagram of block. मैंने ब्लॉक के फ्री बॉडी डायग्राम को बनाया, free body diagram of the block, ठीक है। यस, ये ब्लॉक बना हुआ है, क्लियर है ये, और हमने इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाया, ठीक है, क्लियर हुआ ये। इसके जस्ट कांटेक्ट में सरफेस भी आ रही है और इसके जस्ट देखिए डायरेक्टली कांटेक्ट में अगर आप देखेंगे तो ये फोर्स एफ भी टिल्टेड फोर्स आ रहा है, ठीक है ना, और जो कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन से 60 डिग्री के एंगल पे आपको ये गिवन है, ठीक है। पहली बात तो expected direction of motion, motion करेगा नहीं बेटा इस बार भी, एक्सपेक्टेड डायरेक्शन ऑफ मोशन ये होगी, शायद आप क्लियर कर रहे हैं, ठीक है। अगर हम मोशन को एज्यूम करते हैं कि मोशन के होने की टेंडेंसी कहां पर है, तो मोशन होगा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में टुवर्ड्स राइट होगा, ठीक है। तो नेचुरली मुझे इस और ये एफ इस बार नहीं है, ये क्या है, ये एफ मैक्स है। इफ एस 100% इफ मेरे को इस एफ मैक्स को कंपोनेंट्स में ब्रेक करना पड़ेगा, because ना तो ये एक्सपेक्टेड डायरेक्शन ऑफ मोशन के अलोंग है ना इसके परपेंडिकुलर है। फर्स्ट फोर्स बेटे आएगा एम जी, यस, ये हो गया root three into G. Second force बच्चे आ गया नॉर्मल रिएक्शन, ये आ गया एन, ठीक है। थर्ड फोर्स टेंशन नहीं आएगा, फोर्थ फोर्स स्प्रिंग फोर्स नहीं आएगा। अब तो कम से कम आप लोगों को फोर्स का, सबका फोर्स का ऑर्डर याद हो गया होगा। स्प्रिंग फोर्स के बाद सूडो फोर्स नहीं, because mention नहीं किया गया है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली कहीं से क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो मतलब ऑब्जर्वर ग्राउंड वाला माना जाएगा, ठीक है। Now next force बेटे आता है force of friction. Force of friction की डायरेक्शन निकालने के लिए मैं, मैं बता चुका था आपको, ये एज्यूम करना होता है कि सरफेस फ्रिक्शनलेस है। कैसी है? फ्रिक्शनलेस सरफेस है। अब अगर सरफेस फ्रिक्शनलेस है, एग्री करते हैं, फ्रिक्शनलेस अगर है तो इस तरह से फोर्स अप्लाई करने पे ब्लॉक कभी नीचे नहीं आ पाएगा, ऐसे वो इधर की तरफ जाएगा राइट साइड पे, तो Friction डेफिनेटली इसके अपोज में टुवर्ड्स लेफ्ट ऐड करेगा और ये एफ एस नहीं लगेगा। अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम ये एफ एस मैक्स होगा, because इस maximum value of external force पे बॉडी जस्ट इंपेंडिंग स्टेट पे है, बस जस्ट मूव करने ही वाली है, तो एफ एस मैक्स ऑपरेट पक्का हो रहा होगा, ठीक है। क्या किसी भी फोर्स को बच्चों हमको ब्रेक करना पड़ेगा कंपोनेंट्स में? यस, करना पड़ेगा। किसे करना पड़ेगा? एफ मैक्स को। बाकी सारे सारे फोर्सेज या तो अलोंग the motion आ रहे हैं या उसके परपेंडिकुलर आ रहे हैं। तो एफ मैक्स देखिए ये ऐसे बना हुआ है, ठीक है, क्लियर हुआ। ये वाला एंगल हमें दे रखा हुआ है 60 डिग्री का, हम तो ऐसे करते हैं ना, देखिए कि अगर ये x है और ये वाला एंगल अगर थीटा है तो हमको तो एंगल थीटा चाहिए होता है, वेक्टर के हेड से नहीं, वेक्टर के टेल से चाहिए होता है। अगर वेक्टर के टेल्स का, का से एंगल थीटा बन रहा है तो इधर की तरफ बेटे कितना आता है x cos theta, और x sin x cos के परपेंडिकुलर ऐसे आएगा कि x को साइन और कॉस मिल करके x को अपने अंदर बीच में बंद कर लेंगे। तो हमको तो हेड से एंगल दिया गया है तो हमको टेल से एंगल चाहिए, तो मैंने इसी के पैरेलल बनाया, both angle are alternate angle, तो ये वाला एंगल भी 60 डिग्री आ गया। अब देखिए इधर की तरफ अगर जा रहा है ऐसे, इसका मतलब एक पार्ट आगे जा रहा है, एक पार्ट नीचे आ रहा है। तो इस F का जो कंपोनेंट मैं करूंगा, ठीक है, तो if F का, यस, ये देखिए अगर ये F था तो इधर की तरफ आ गया F का cos ऑफ 60 डिग्री और नीचे की तरफ क्या आ गया F का sin ऑफ 60 डिग्री, और F cancel कर गया। देखो देखिए, तो वही मैंने करा, F का जो एक हिस्सा आएगा, एक पार्ट जो F का आएगा, क्लियर है ये, ठीक है, और वेक्टर को उसके पैरेलल डिस्प्लेस करने में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो मैं ये वाला दिख रहा है कि हवा में लग रहा है तो मैं इसको, इसको इधर लगा देता हूं, एक ही बात है। तो F का जो ये वाला पार्ट था हॉरिजॉन्टल में राइट की तरफ, ये था F max का cos ऑफ 60 डिग्री, और साइन वाला पार्ट जो था वो वर्टिकल डाउन लगेगा, तो ये आ गया F max का साइन ऑफ 60 डिग्री, और F max cancel कर गया। एग्री करते हैं। अब आप देखिए सारे सारे फोर्सेस या तो एक्सपेक्टेड डायरेक्शन ऑफ मोशन के अलोंग है और या उसके नॉर्मल है, परपेंडिकुलर है। अब फर्दर किसी भी फोर्स को हमको रिजॉल्व ब्रेक नहीं करना है कंपोनेंट्स में, ठीक है, क्लियर है बच्चे। अब देखो यार, अभी तो रुका हुआ है ना, ये जस्ट रुका हुआ है, तो अभी भी एक्सीलरेशन कितना होगा, जीरो, मूव नहीं कर रहा है, बस मूव करने वाला है, तो फोर्सेस बैलेंस होंगे। Vertical up force equal to vertical down force. देखिए वर्टिकल अप फोर्स में एन आ रहा है, वर्टिकल डाउन फोर्स में देखिए रूट थ्री जी एम जी भी आ रहा है, और साथ में वर्टिकल डाउन में देखो देखिए ये भी आ रहा है, तो एफ मैक्स का साइन ऑफ 60 डिग्री। तो यहां से देखो देखिए हमारे पास में जो एन आया उसकी वैल्यू आ गई रूट थ्री इंटू जी, तो ये आ गया टेन रूट थ्री प्लस देखिए ये क्या है रूट थ्री बाई टू, तो ये आ गया root three into F max by two. This is our equation number one. अब देखिए हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में भी, भी मूव करने वाला मूव करा नहीं है, मतलब अभी भी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वो इक्विलिब्रियम पर ही है। इक्विलिब्रियम पर तो राइट वाला फोर्स इक्वल टू लेफ्ट वाला फोर्स होगा। राइट डायरेक्शन में देखो देखिए एक फोर्स लग रहा है F max cos of 60 degree, तो F max into cos of 60 degree should be equal to left वाला force F S max, F S max, और एफ एस मैक्स की वैल्यू बेटे होती है म्यू एस इंटू एन। और देखो प्रॉब्लम में आपको जो म्यू है उसकी वैल्यू गिवन है one upon two root three.
ठीक है, एग्री करते हैं, यस। तो यहां से देखो क्या आ गया, F max into cos sixty is one upon two equals to इसकी वैल्यू बटे होती है mu S into N, mu S is one upon two root three into N, N हम इक्वेशन नंबर वन से निकाल चुके हैं, ten root three plus root three into F max divided by two. अब देखिए इस एक्सप्रेशन में, इस इक्वेशन में केवल अननोन एफ मैक्स है। अब सॉल्व कर लेंगे तो सॉल्व करने के बाद जो एफ मैक्स आएगा, मेरे को उसकी वैल्यू मेरे लिखी हुई है ट्वेंटी न्यूटन आएगी। आप वेरीफाई करिएगा कि जो एफ मैक्स है उसकी वैल्यू ट्वेंटी न्यूटन आ रही है कि नहीं आ रही है। क्लियर हुआ ये?